सो हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं हूं पंकज कुमार ठाकुर सर और आज हम पढ़ने वाले हैं बच्चों polymers यानी कि बहुलक। ये अध्याय आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होता है, अगर आप परीक्षा को ध्यान में रखते हैं तो उसमें भी इससे आपके प्रश्न आ जाते हैं और ऐसे प्रश्न जहां से आप इनको हल कर सकते हैं। ये छोटा अध्याय है लेकिन इसको आप अगर पढ़ लेते हैं तो आप इनके अंक हासिल कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखो, अगर हम polymers की बात करें या बहुलक की हम बात करते हैं तो हम दैनिक जीवन में अगर देखते हैं तो बहुत ही ऐसे वस्तुएं हैं जो हम पॉलीमर से इनको जोड़ सकते हैं। बोलोगे सर कुछ उदाहरण आप दीजिए। जैसे उदाहरण में अगर आप देखते हैं, जैसे बकेट हो गया या गाड़ियों में जो टायर्स होते हैं, रबर्स होते हैं, हम कपड़े जो पहनते हैं, बहुत सारे दैनिक जीवन में अगर आप ऐसा सोचे पॉलीमर अगर नहीं होता तो फिर हम कैसे, मतलब जितने भी चीजें आप देख रहे हैं सब में कहीं ना कहीं पॉलीमर जुड़ा हुआ है, तो इसीलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है बच्चों। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं पॉलीमर। तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे उसको देखेंगे। सबसे पहले बच्चों हमने सीखा कि पॉलीमर है क्या चीज, ठीक है। पॉलीमर ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे टुकड़ों को अगर आप जोड़ देते हैं, मान लो बच्चों हमने कहा ऐसा कुछ है ए ए ए, मतलब इस तरह से एक छोटा पार्ट है हमारे पास, ठीक है, ऐसे छोटे छोटे पार्ट्स हैं और इनको जोड़ते जाओ तो जोड़ते जाने से क्या होगा, आपको एक बहुत बड़ा क्या मिलेगा, बहुत बड़ा अणु मिलेगा। मतलब छोटे अणुओं को आपने जोड़ा और जोड़ने के बाद एक बड़ी सी अणु आपको प्राप्त हुई, ठीक है। तो इनको हम क्या कहेंगे बच्चों, पॉलीमर या बहुलक कहेंगे। अब हम देखते हैं बच्चों कि इनको हम वर्गीकृत कैसे कर सकते हैं। तो बच्चों वर्गीकरण की अगर हम बात करते हैं तो बहुलकों का जो वर्गीकरण होगा वो हम अलग-अलग स्रोतों के आधार पर करेंगे। जैसे पहला जो है बच्चों हम करेंगे बहुलकों का स्रोत के आधार पर हम क्या करेंगे, वर्गीकरण करेंगे, मतलब वो कहां से प्राप्त की जा सकती है। कहने का मतलब जैसे उदाहरण की बात करते हैं, जैसे प्रकृति में बहुत सारे भी हो सकते हैं, जैसे सेल्यूलोज हो गया, ठीक है, और भी जैसे कुछ ऐसे बहुलक जिसको हम बनाते हैं, संश्लेषित की जाती है। तो स्रोत के आधार पर बच्चों अगर हम बात करें तो स्रोत के आधार पर हम इनको मुख्यतः तीन भागों में बांट सकते हैं। कौन-कौन से? पहला तो बच्चों स्रोत के आधार पर अगर हम बात करते हैं तो पहली हम किसमें इसको कह सकते हैं, एक तो हो गया हमारा, एक हो गया हमारा प्राकृतिक, प्राकृतिक, ठीक है बच्चों। प्राकृतिक का मतलब क्या हुआ, जो अपने आप बना है, ठीक है, जो जिसको मतलब हमने नहीं बनाया बल्कि वो प्रकृति में मौजूद है, अपने आप उनका क्या हुआ है, बना हुआ है। अब देखो दूसरी हम बात करेंगे, दूसरी किसकी बात करेंगे, संश्लेषित।
संश्लेषित। संश्लेषित का मतलब क्या हुआ? संश्लेषित का मतलब हुआ जिसे बनाया गया, जिसे बनाया गया, ठीक है। इंसानों को जरूरत पड़ी और अपनी जरूरतों को पूरी करने के लिए उसने कुछ बनाया, है ना। जैसे बकेट हो गया, ठीक है, जैसे टेफ्लॉन, बहुत सारे ऐसे चीजें आप देख रहे हैं जिसको हमने बनाया है, तो उनको हम जैसे स्विच बोर्ड हो गया, स्विच बोर्ड हो गए, और भी बहुत सारे ऐसे दैनिक जीवन में जैसे आपने टायर्स देखे और भी चीजें हमने अगर देखें तो बनाया हुआ, तो उनको हम बोलेंगे संश्लेषित। अब दूसरी अगर हम बात करते हैं अर्ध संश्लेषित, अर्ध संश्लेषित, अर्ध संश्लेषित कहने का मतलब क्या हुआ, कुछ इनके क्या होते हैं प्रकृति में मौजूद होते हैं और कुछ हम उसमें मॉडिफिकेशन करके हम क्या करते हैं उसमें बनाते हैं। तो ये तीन हिस्सों में बांटते हैं इसको। आइए एक एक करके देखते हैं। तो देखो बच्चों, प्राकृतिक बहुलक मतलब तीन उपसर्ग में है, तो प्राकृतिक बहुलक क्या होता है, यह बहुलक पादपों तथा जंतुओं में पाए जाते हैं। पादप का मतलब क्या हुआ, जैसे जीवों में मतलब पौधों में हो गया, जंतुओं में, ठीक है, तो इस तरह से होता है। उदाहरण के लिए अगर हम बात करते हैं प्रोटीन हो गया, सेलुलोज हो गया, स्टार्च। तो बच्चों यहां पर आपको क्या करना है ना, कुछ जो उदाहरण है, ठीक है, उदाहरण कहने का मतलब जैसे प्राकृतिक तौर पर जो हमारे पास उदाहरण है उनको याद रखना। प्रश्न यहां से ऐसे आते हैं कि इनमें से कौन प्राकृतिक बहुलक है अथवा प्राकृतिक बहुलक नहीं है, तो उदाहरण आपको दो तीन उतना तो जरूर याद रखना जितना आपके एनसीईआरटी में दिए हुए, ठीक है ना। तो ये कुछ हमारे पास उदाहरण है जिसको आप कहते हैं क्या, प्राकृतिक बहुलक, मतलब ये प्रकृति में मौजूद होते हैं, ये पादपों और जंतुओं में पाए जाते हैं। तो ऐसे बहुलक को हम क्या कहेंगे, ऐसे बहुलक को हम कहेंगे प्राकृतिक बहुलक। तो मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा किसके अनुसार हम इसको वर्गीकृत कर रहे हैं, इनके स्रोत के आधार पर, स्रोतों के आधार पर हम वर्गीकृत कर रहे हैं। दूसरी अगर हम बात करते हैं बच्चों, दूसरी है अर्ध संश्लेषित। अर्ध संश्लेषित का मतलब होता है जैसे सेल्यूलोज व्युत्पन्न, जैसे सेल्यूलोज का और भी व्युत्पन्न, व्युत्पन्न का मतलब होता है सेल्यूलोज हमारा क्या है, प्राकृतिक है, उसमें हमने कुछ और उसमें जोड़ा है ना, हमने कुछ उस पर काम किया और हमने एक नया बनाया। तो इसमें क्या है, दोनों तरह के मौजूद है। तो इसमें उदाहरण दे सकते हैं, इसके याद रखने उदाहरण से ही प्रश्न आते हैं इसमें, जैसे सेल्यूलोज एसीटेट। अब देखो बच्चों ये सेल्यूलोज है और यहाँ पर एसीटेट कुछ ऐसे रसायन है जो हम दैनिक मतलब जितने भी केमिस्ट्री हम यहाँ रसायन पढ़ते हैं तो आपने एसीटेट इनका नाम सुना होगा। तो यहाँ पर ऐसे याद रख सकते हैं, सेल्यूलोज तो प्रकृति में है और एसीटेट है ना, जिसको हम रेयॉन भी कहते हैं, ये क्या हो गया, अर्ध संश्लेषित है, ठीक है। और सेलुलोज नाइट्रेट, मतलब कहने का मतलब जो हमारे पास प्रकृति में मौजूद है उसमें कोई अगर इस तरह से मॉडिफिकेशन हुआ, इसमें थोड़ा बहुत बदलाव हुआ, जिसमें हम कुछ नए केमिकल्स या रसायन जिसमें हम जोड़ देते हैं, जैसे हमारे पास नाइट्रेट हो गया, यहाँ पर जैसे हमने बताया एसीटेट हो गया, इस तरह से अगर आप इसको देखेंगे, थोड़ा ध्यान से इसका अध्ययन करेंगे तो आपको ऐसे पता चलेगा, ठीक है। आदि ये क्या होते हैं, उपसंवर्ग के उदाहरण है, ठीक है। तो ये हमारे कुछ उदाहरण हो गए जिनको हम कहते हैं अर्ध संश्लेषित, मतलब पूर्णतः ये प्राकृतिक नहीं है।
एक होता है बच्चों संश्लेषित, जो इसमें हम काफी अध्ययन करेंगे इसके बारे में, ठीक है, संश्लेषित, क्योंकि अभी देखो जितनी भी चीजें आप देख रहे हो, कपड़े अगर पहने, जैकेट पहन रहे हो, है ना, कपड़े पहन रहे हो, सिस्टम कंप्यूटर या फिर स्विच बोर्ड, पेन, ये सारे क्या, बकेट है ना, वायर्स, जितने भी चीजें हैं ये सारे क्या है, Polymers हैं, Polymers ही तो हैं, इसलिए हमें पढ़ने चाहिए, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या, विभिन्न प्रकार के संश्लेषित बहुलक जैसे प्लास्टिक। अब जैसे बाजार जाते हो आप तो उसमें आप क्या देखते हो, कुछ सामान लेते हो तो आपको पॉलीथीन पकड़ा दिया जाता है, ठीक है, प्लास्टिक हो गया। संश्लेषित रेशे जिसको नाइलॉन सिक्स सिक्स कहते हैं, संश्लेषित रबर बुना एस, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे आगे डिटेल में, ठीक है। बहुलकों के उदाहरण जो विस्तृत रूप में हम दैनिक जीवन में प्रयोग करते हैं, बहुलकों के उनकी संरचना के आधार पर, आणविक बलों तथा बहुलक की विधि के आधार पर भी वर्गीकृत। तो पहला तो हमने वर्गीकरण किया किसके आधार पर, ध्यान से याद रखना इसको। पहली वर्गीकृत हमने क्या बहुलकों का उनके स्रोत के आधार पर, स्रोत के आधार पर तीन कौन कौन से हो गए आपके, पहले हो गए प्राकृतिक, अर्ध संश्लेषित और एक हो गया संश्लेषित। प्राकृतिक में जैसे जो पादपों और जीवों में मौजूद होते हैं, ठीक है। और दूसरा अगर हम बात करते हैं अर्ध संश्लेषित, जैसे सेल्यूलोज, सेल्यूलोज में नाइट्रेट लगा दिया, सेल्यूलोज नाइट्रेट, सेल्यूलोज में एसीटेट लगा दिया, सेल्यूलोज एसीटेट, इस तरह से जो भी हम देख रहे हैं उन सारे को हम क्या बोलते हैं, अर्ध संश्लेषित, जहां पर दोनों का मिश्रण होता है। अगली हमने बात करी किसके बारे में, संश्लेषण। संश्लेषित बहुलक मतलब वो सारे होते हैं जिनको हमने क्या क्या बनाया, अपने उपयोगों, अपनी जो इस्तेमाल है उसके अनुसार हमने उसको क्या क्या बनाया, ठीक है। अब देखो उनकी आगे हम संरचना के आधार पर भी उनको हम बांटेंगे, आणविक बलों के आधार पर भी बांटेंगे, ठीक है। और उनके बहुलकन की विधि, मतलब बहुलकन की विधि का मतलब क्या होता है कि ये किस तरह से बहुलीकृत हुए हैं उनके अनुसार भी हम बांट सकते हैं। मतलब कैसे, मतलब जैसे दो होता है ना, एक होता है संघनन बहुलक, ठीक है, और एक जो हम देखेंगे जहां पर कि अलग अलग, कहने का मतलब अलग अलग तरह से हम इसको वर्गीकृत कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये हो गया। अब जैसे एक प्रश्न है यहां पर हमारे पास, देखो बच्चों क्या है ना, इसमें अभी तक जो हमने पढ़ा, बस यहां पर उदाहरण से आपके प्रश्न आ सकते हैं, ठीक है। अभी तक जो पढ़ा उसमें उदाहरण से प्रश्न आ सकते हैं कि इनमें से कौन प्राकृतिक है, कौन संश्लेषित है, कौन अर्ध संश्लेषित है। तो जैसे कि मैंने कहा एनसीईआरटी के उदाहरण जरूर याद रखना, उससे आपका काम हो जाएगा। अब देखो जैसे निम्नलिखित में से कौन सा अर्ध संश्लेषित बहुलक नहीं है। इसका मतलब बच्चों अभी हमने आपको क्या तरीका बताया, अभी हमने आपको बताया कि सेल्यूलोज नाइट्रेट बताओ ये कैसा है, ये अर्ध संश्लेषित है। सेल्यूलो सेल्यूलोज एसीटेट ये भी क्या है, अर्ध संश्लेषित है। वल्कनीकृत रबर, रबर क्या होता है, प्राकृतिक, लेकिन उसमें वल्कनीकृत क्या गया, तो ये भी अर्ध संश्लेषित हो गया। तो हमारा क्या कह रहा है, अर्ध संश्लेषित बहुलक नहीं है, तो वो पहला हमारा नहीं है, सिस पॉली आइसोप्रीन। इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे आगे, ठीक है। तो यहां तक हमने समझ लिया। अब आगे हम बात करते हैं बच्चों बहुलकन के प्रकार। बहुलकन के प्रकार मतलब होता है कि जो बहुलक बनते हैं, ठीक है, वो किस किस प्रकार से बहुलक उनका मतलब बहुलक कैसे कैसे बन सकते हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे इसमें, ठीक है, बहुलकन के प्रकार। तो देखो बच्चों, दो प्रमुख प्रकार की अभिक्रियाएं होती हैं, ठीक है। एक तो यानी योजन अथवा श्रृंखला वृद्धि बहुलक बहुलन, और दूसरा होता है संघनन अथवा पदसंवृद्धि। याद रखना, बहुलकन के आधार पर अगर देखें, बहुलकन के, तो इसमें हमने क्या कहा, एक तो हो गया हमारा कौन सा, एक हो गया योजक या श्रृंखला वृद्धि लिख दे, श्रृंखला, श्रृंखला वृद्धि, ठीक है, श्रृंखला वृद्धि। और दूसरे की हम बात करते हैं बच्चों संघनन, है ना, संघनन। तो संघनन में क्या होता है, संघनन में यहां पर देखेंगे श्रृंखला वृद्धि में सामान्यतः यहां पर एक आएंगे, एक अणु होंगे, वो आपस में जुड़ते जाएंगे, एक श्रृंखला का निर्माण करेंगे, ठीक है। संघनन में क्या होंगे, दो आपस में जुड़ेंगे और कुछ उनके साथ, उनके साथ क्या होंगे, कुछ अन्य उत्पाद भी बनेंगे, जैसे जल निकलेंगे, कुछ गैस निकल सकते हैं। सामान्यतः जल का यहां से क्या होता है, निष्कासन होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम देखेंगे संघनन बहुलकन, ठीक है, दो तरह से, एक तो हमने कहा ये और ये। अब हम देखते हैं बच्चों दोनों को अगर हम अध्ययन करते हैं, श्रृंखला वृद्धि, श्रृंखला वृद्धि का मतलब आपको समझ में आ रहा है कि जैसे इथीन हो गया, है ना, इथीन से हमने पॉलीइथीन बनाया, तो श्रृंखला वृद्धि हो ना, इथीन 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 ऐसे जुड़ते गए और वो क्या बन गया, पॉलीइथीन। पॉली मतलब बहुत सारे, बहुत सारे मतलब अनगिनत, है ना, बहुत सारे को जोड़ दिया तो उनको हमने कहा पॉलीथीन। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखो बच्चों, पहले हम बात करते हैं योगात्मक बहुलन या श्रृंखला वृद्धि। जैसे हमने अभी बात कही योगात्मक अथवा हम जैसे एक को दूसरे से जोड़ते जाएंगे, ठीक है, योगात्मक बहुलक या जिसको कहते हैं श्रृंखला वृद्धि। आपको शब्द से ही समझ में आ जाना कि श्रृंखला में कैसे कैसे क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है। अब देखो यहां पर इस प्रकार के बहुलकन में बहुलक एक ही प्रकार के एकलक, ध्यान से समझना, एक ही प्रकार के एकलक अथवा भिन्न एकलकों के अणुओं के परस्पर योग से मिलकर बनते हैं। कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे हमने इथिन का उदाहरण लिया तो इथिन हमारे पास हो गया, इथिन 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 ऐसे जुड़ते गए, तो एक ही प्रकार के हो सकते हैं, या ऐसे हो सकता है कि इथिन का किसी और के साथ हो, स्टायरीन के साथ हो, मतलब ऐसे अलग अलग हो सकते हैं। तो यहां पर दो तरह के हो सकते हैं, ठीक है। प्रयुक्त होने वाले एकलक असंतृप्त यौगिक होते हैं, ध्यान से याद रखना, असंतृप्त इसलिए जैसे हो गया इथिन, इथिन जैसे हो गया असंतृप्त हो गया, ठीक है। इनका क्या होता है, योजन होता है। जैसे एल्कीन एल्केल, एल्काडाइन है ना, एल्कीन हो गया, एल्काडाइन हो गया, उनके व्युत्पन्न। बहुलकन की इस विधि में श्रृंखला की लंबाई बढ़ना अथवा श्रृंखला की वृद्धि किसी मुक्त मूलक अथवा आयनिक स्पीसीज के बनने से होती है। मतलब यहां पर अगर हम क्रियाविधि की बात करें तो ये जो श्रृंखला वृद्धि होता है वो कैसे होता है, मुक्त मूलक, यहां पर क्या होता है, मुक्त मूलक का बनना होता है। ठीक है, हम देखेंगे इसको कैसे करते हैं। तथापि मुक्त मूलक नियंत्रित योज, योगज अथवा श्रृंखला वृद्धि बहुलकन सबसे सामान्य विधि। इसमें दो, इसमें उसमें भी सबसे ज्यादा जो सामान्य है वो है मुक्त मूलक। मुक्त मूलक मतलब जिसको आप कहते हैं free radical, free radical, free radical, free radical मतलब क्या हो गया बच्चों, यहां पर अगर इनकी क्रियाविधि की बात करें तो मुक्त मूलक वाले, तो हम क्रियाविधि पर उतना नहीं भी जाएंगे, लेकिन हमें ये आना चाहिए कि हमने अगर किसी आ, पॉल, पॉलीमर बनाया, बहुलक बनाया, तो उनका एकलक क्या होगा। ऐसे प्रश्न आते हैं ना, ये बहुलक है, इनके एकलक क्या होंगे, तो वो चीज हमें आना चाहिए, बनाने हमें क्या होना चाहिए, आना चाहिए। ठीक है, इनकी हम बात करेंगे। अब देखो, अब अगर हम बात करते हैं योगात्मक बहुलक की क्रियाविधि में, तो पहला हम क्या कहते हैं, मुक्त मूलक क्रियाविधि। मुक्त मूलक का मतलब क्या होता है, यहां पर रेडिकल बनेगा, है ना, मुक्त मूलक बनेंगे, फ्री रेडिकल जिसको कहते हैं। जैसे बच्चों साधारणतः यहां पर हम क्या करते हैं, जैसे अगर हम इसकी बात करते हैं, है ना, इथीन का अगर हमने पॉलीमराइजेशन कराया, इथीन हमें मान लो इथीन से देखो हमने क्या किया, सी एच टू द्विबंध सी एच टू है, ठीक है, इसको हम कैसे जोड़ सकते हैं, थोड़ा सा इसकी बात करते हैं। तो इनको जोड़ने के लिए सबसे पहले बच्चों क्या करोगे आप, सबसे पहले आप एक काम करो, इनका मुक्त मूलक तो बना सकते हो, मुक्त मूलक हम बना सकते हैं। कैसे बनाएं, जब इनके मुक्त मूलक बने तो देखो बच्चों क्या बना, सी एच टू एक मुक्त मूलक यहां बना और सी एच टू और यहां पर मुक्त मूलक। अब देखोगे तो ये क्या होता है, ये इनके इनके अनगिनत टुकड़े, इनके अनगिनत टुकड़े आपस में जुड़ते जाएंगे। वैसे ही अब ये कैसे बना, तो इनको, इनकी शुरुआत करने के लिए, इनका मुक्त मूलक बनाने के लिए हमें कुछ शुरुआत करने के लिए कुछ हमें क्या चाहिए, कुछ हमें ऐसे अभिक्रिया चाहिए, है ना, अभिकर्मक चाहिए जो इनकी अभिक्रिया को शुरुआत कर सकते हैं। तो साधारणतः आपने पढ़ा है कि इसमें शुरुआत करने के लिए हम लोग जैसे कुछ पेरोक्साइड लेते हैं, जैसे यहां पर लिया गया बेंजोइल पेरोक्साइड। तो देखो बच्चों, बेंजोइल पेरोक्साइड में क्या हमारे पास है, ये हमारे पास है बेंजीन, ठीक है, और यहां पर हमारे पास सी द्विबंध ओ ओ, फिर यहां पर एक और ऑक्सीजन और सी द्विबंध ओ, और यहां पर क्या हो जाएगा, फिर से हमारे पास क्या हो जाएगा, बेंजोइल। ये हो गया बेंजोइल परऑक्साइड बोलते हैं। अब यहां पर होगा क्या, ये परऑक्साइड जो आबंध है बच्चों, यहां पर क्या होगा, इनका समांगी विखंडन होगा। मतलब यहां पर देखो एक इलेक्ट्रॉन इधर आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर आएगा। क्यों? क्योंकि दोनों की अगर विद्युत ऋणात्मकता देखेंगे तो दोनों की विद्युत ऋणात्मकता समान है। तो सबसे पहले क्या बनेगा, कुछ यहां पर दिखाया गया, इनके दो टुकड़े बनेंगे। क्या, देखो P H C O O radical देखो ऐसे बन जाएंगे, ठीक है, P H C O O radical बन गए, ठीक है, इनके दो टुकड़े बने। अब यहां पर क्या होगा, यहां पर पुनः, यहां पर पुनः बच्चों, यहां पर क्या होगा, फिर से ये ऐसे टूटेंगे, ये ऐसे टूटेंगे, ठीक है। यहां पर पुनः मुक्त मूलक का क्रिएशन, मतलब मुक्त मूलक पुनः यहां पर बनेंगे। तो यहां पर जैसे ही टूटा तो आपको यहां से देखो बच्चों, हमारे पास ऐसा कुछ है, सी द्विबंध ओ, एक यहां पर ओ पर मुक्त मूलक आया है, एक मुक्त मूलक यहां बना है, तो ये दोनों आपस में जुड़ के, आपस में जुड़ के CO2 बना लेंगे। कहने का मतलब ऐसा कुछ हमारे पास क्या हो जाएगा, ये निकल जाएगा और हमारे पास फेनिल मूलक है ना, फिनाइल रेडिकल बना, फेनिल मूलक बना, ठीक है बच्चों। अब फेनिल मूलक क्या करेगा, क्योंकि अब यहां से टूटना प्रारंभ हो गया, अब इसने, इस फेनिल मूलक ने क्या किया, इस इथीन को भी तोड़ा। हम क्या देख रहे हैं, इनकी क्रियाविधि की कैसे यहां पर हमारे पास योगात्मक बहुलक में, योगात्मक मतलब जैसे जुटते जा रहे हैं, और इस योगात्मक बहुलक का क्रियाविधि क्या होगा, ठीक है। तो यहां पर अगर देख रहे हैं ये फेनिल पर क्या है, यहां पर हमारे पास मूलक है। अब ये क्या करेगा, इनको भी तोड़ेगा, क्योंकि ये टूटा तो सोचा मैं टूटा हूं तो आगे वाला को भी तोड़ता हूं। तो अब क्या होगा, ये इन, ये टूटा तो इसने क्या किया, इनको भी तोड़ा, ये भी टूट गया बच्चों, ये ऐसे टूटा, ठीक है, ऐसे टूट गया, देखना ध्यान से, ये ऐसे टूट गया, यहां से ऐसे टूट गया। अब ये जब टूटा तो क्या बनेगा, CH2 ये मूलक और CH2 ये मूलक, ठीक है। यहां से शुरुआत हो गई, जिसको हम बोलते हैं श्रृंखला प्रारंभ पद। श्रृंखला प्रारंभ पद यहां पर हो गया। अब आगे क्या होगा, ये आगे चलता जाएगा। इसने एक बार यहां से मुक्त मूलक एक बार बना और आगे क्या होगा, ऐसे ही मुक्त मूलक बनते जाएंगे। अब जैसे ये मुक्त मूलक बना तो इनके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है, इनके पास भी मुक्त मूलक इलेक्ट्रॉन है, तो होगा क्या, अभी देखो यहां पर हमारे पास ये है, हमारे पास फेनिल रेडिकल है, देखना ये यहां पर मुक्त मूलक है, ठीक है, और हमारे पास क्या CH2 मुक्त मूलक और CH2 मुक्त मूलक, तो क्या होगा, ये इन दोनों आपस में जुट जाएंगे। देखो यहां पर जुट गया, समझ में आ रहा है? ये दोनों आपस में जुट गए तो एक मुक्त मूलक यहां पर बचा क्या, ये बचा ना, ये क्योंकि ये तो जुट गए, ये दोनों आपस में क्या हो गए, ये दोनों आपस में जुट गए, ये मुक्त मूलक और ये मुक्त मूलक दोनों आपस में क्या हो गए बच्चों, दोनों आपस में जुट गए, ठीक है, दोनों आपस में जुट गए। मैं ऐसे दिखा देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है, दोनों आपस में जुट गए और यहां पर देखो ये ऐसे बना लिया, ठीक है, ये बना लिया। अब देखो बच्चों आगे ये जो अभिक्रिया है, ये जो काम है, यह आगे चलता जाएगा। कैसे चलता जाएगा सर, देखो यहां पर देखना, अब ये बन गया, अब ये पुनः क्या करेगा, इसको फिर से बदलेगा, ऐसे टूटता जाएगा, ऐसे अनगिनत बनते जाएंगे। समझ में आ रही है? क्योंकि यहां पर देखो ये बना, अब ये क्या करेगा, ये अकेले तो रह नहीं सकता ना, ये सोचता है कि मेरा भी कोई साथ दे दे, मेरी भी कोई साथ दे दे, तो अब क्या करेगा, हमारे पास अल्कीन है, है ना, अल्कीन है, अल्कीन पुनः क्या होगा, इनका विखंडन होगा और ऐसे ही बनते जाएंगे बनते जाएंगे। कहने का मतलब हमारे पास C six H five, C H two, C H two, ये क्या होते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे, हर एक में ऐसे बनेंगे और यहां से क्या होगा, पुनः ये यहां पर ऐसे विखंडन होगा तो ये क्या होता जाएगा, ऐसे यहां से देखो ये ऐसा बना, तो ये प्रक्रिया क्या होता जाएगा, चलता जाएगा। ये जो प्रक्रिया है ये क्या होता जाएगा, चलता जाएगा, ठीक है। ऐसे ही क्या होते जाएगी, श्रृंखला प्रारंभ पद, मतलब वो प्रारंभ होने के बाद अब ये चल रहा है, है ना। अब क्या होगा, जैसे यहां तक हम आए, अब ये जैसे कि मैंने बताया बच्चों, ये क्या हो रहा है, यहां से चला, श्रृंखला प्रारंभ हो चुका है, ये बनता जाएगा। अब देखो क्या होगा, जैसे एक आया फिर इसके और बनेंगे ना, सी सिक्स एच फाइव, तो यहां से देखो ये ऐसे टूटा, सी एच टू यहां पर एक और सी एच टू और ये रेडिकल बन गया। तो ये क्या होगा, ये और ये आपस में आबंध बनाएंगे। देखो बनाया आबंध, जब इसने आबंध बनाया तो क्या कुछ ऐसा मिला, देखो C six H five C H two C H two, देखो बच्चों C six H five C H two C H two C H two और सी एच टू पर क्या है, मूलक है, ऐसे बना। फिर वैसे C six H five C H two, तो ऐसे क्या होते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे ना। ये हुआ, अब क्या होगा आगे और देखो ये, अब देखो यहां पर एक और अगर दिखाना चाहते हैं आप तो चलो मैं आपको एक और दिखा के यहां पर करता हूं। देखो बच्चों यहां पर पुनः क्या होगा, सी एच और ये C H two, C H two, यहां पर मूलक बने, बोलो मूलक बने। अब ये क्या होगा, ऐसे ही तो चलते जाएगा, फिर ये क्या होगा, इन दोनों में आपस में क्या होगा, आबंध बनेगा, ठीक है। अब देखो ऐसे ही क्या होता जाएगा, चलता जाएगा, और जब चलते चलते एक समय आएगा जहां पर हम ऐसे इसको ऐसे दिखा सकते हैं, एन, एन मतलब कई बार ऐसे चल रहा है, कई बार, अनगिनत बार, और अंततः हमारे को ये मिल रहा है, ठीक है, ये मिल रहा है। अब हमें क्या करना है, ये जो चलते जा रहा है इसको क्या करना है, अंत करना है। तो इस तरह से देखो हमारे पास ये बनते जा रहा है, C H two, C H two, इनके कई कई बार ये क्या होते बनते जा रहे हैं। तो होगा क्या, ऐसे हमारे पास बहुत सारे बन रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे बन रहे हैं यहां पर।
यहां पर कुछ नहीं है, है ना, ऐसे बनते जाएंगे तो क्या होगा, ये दोनों आपस में पुनः क्या हो जाएंगे, ये दोनों, ये और ये जुड़ के ये क्या करेंगे, इस जो हमारे पास जो श्रृंखला है इस श्रृंखला को क्या कर देंगे, अंत कर देंगे, ठीक है। यहां पर या तो दो तरीका है, एक तो ये दोनों आपस में जुड़ जाए, ठीक है, या फिर यहां से एक हाइड्रोजन निकल के इसके पास चला जाए। मतलब यहां पर क्या होगा, दो तरीका हो सकता है, यहां से चला के यहां चला जाए तो इस तरह से हाइड्रोजन जब चला जाएगा तो उससे भी ये क्या हो सकता है, बन सकता है। तो कहने का मतलब यहां पर हमने क्रियाविधि देखी, लेकिन आपके परीक्षा में इनके क्रियाविधि पर सवाल नहीं आता है। सवाल आता है कि इनके जो एकलक हैं इनसे क्या बहुलक बनेंगे। मैं प्रश्न भी आपको करवाऊंगा, एकलक है इनके क्या बहुलक बनेंगे, या बहुलक है उनका कौन एकलक है, है ना, ऐसे प्रश्न आते हैं। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर कुछ हम देखें, एक ही प्रकार की एकलक स्पीसीज के बहुलकन से बनने वाले योजक बहुलकों को समबहुलक कहते हैं। अब देखो बच्चों, यहां पर एक शब्द आया समबहुलकन। तो समबहुलकन का मतलब क्या होता है, जैसे इथीन हमने लिया है ना, तो इथीन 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 ऐसे पॉलीइथीन, बहुत सारे इथीन जुड़ते गए, तो उसको हमने क्या कहा, समबहुलकन, जिसका वर्णन ऊपर किया गया है। समबहुलकन एक उदाहरण है, ठीक है। दो भिन्न प्रकार के एकलकों को योगात्मक रूप से जोड़ने पर समबहुलक कहा जाता है, जैसे बुना एस जो ब्यूटा वन थ्री डाइन और स्टायरिन के साथ। अब सहबहुलक, यहां समबहुलक, यहां पर होगा सहबहुलक, ठीक है। सहबहुलक मतलब कहने का मतलब यहां पर देखना दोनों में क्या अंतर है, ठीक है। अगर आपसे सवाल पूछा जाता है कि बताओ इनमें सहबहुलक कौन है, समबहुलक कौन, मतलब सहबहुलक और समबहुलक कौन है, तो आप उसमें पहचान लेना कि उनके जो एकलक हैं वो एक ही तरह के एकलक के जुड़ने से बना है या अलग-अलग तरह के जुड़ा है, ठीक है। उसके अनुसार आप इसको क्या कर सकते हैं, विभेद कर सकते हैं। यहां पर एक उदाहरण जैसे बुना एस, हम इनके बारे में बहुत विस्तृत अध्ययन करेंगे। बुना एस, बुना एस किससे बना है, ब्यूटा वन थ्री डाइन, मतलब इनसे बना है ब्यूटा वन थ्री डाइन। और स्टायरिन, स्टायरिन मतलब हो गया पीएच हमारे पास होगा यहां पर, है ना, इसको हम याद करने का भी देखेंगे, सीएच द्विबंध सी एच टू, इसको बोलते हैं स्टायरिन। देखो यहां पर प्रश्न आता है, जैसे हमने कहा ना बुना एस, ऐसे प्रश्न आए हुए JEE मेंस में। बुना एस, बताओ एस में क्या बताता है, यहाँ बुना एस, एस क्या बताता है, एस का क्या मूल रूप होगा यहाँ पर, मतलब एस क्या है, तो एस होता है बच्चों स्टायरिन, हम देखेंगे इसके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर दो तरह के हो सकते हैं, एक तो समबहुलक, एक सहबहुलक, ठीक है। समबहुलक मतलब होता है जहां पर एक ही तरह के एकलक आपस में जुड़ते जाएंगे और बहुलक का निर्माण करेंगे, ठीक है। अगर दो तरह के अलग अलग हैं तो उसको स, स, सहबहुलकन कहेंगे, है ना। समबहुलकन का एक उदाहरण यह योगात्मक बहुलकन से बनता है। अब देखो यहां पर जैसे हमने बात करी, ये हमारे पास इथिन है और इथिन है और स्टायरीन है, ठीक है। यहां पर देखो ब्यूटा वन थ्री डाइन है, इथिन नहीं है यहां पर, ब्यूटा वन थ्री डाइन है। मतलब क्या किया बच्चों, यहां पर देखना ब्यूटा वन थ्री डाइन ऐसा है हमारे पास, ब्यूटा वन थ्री डाइन है और हमारे पास स्टायरीन है। अभी जैसे कि हमने आपको बताया स्टायरीन इज दिस, ये हमारे पास क्या है, ये स्टायरीन है। ये क्या है बच्चों, ये सी एच द्विबंध और सी एच टू, तो ये स्टायरीन है। तो यहां से देखना ये क्या बन गए, ये हमारे पास क्या बुना एस बना है, इसी को बोलते हैं बुना एस। तो ये कैसा है, सह बहुलकन है ना, समबहुलकन नहीं सह बहुलकन, सह मतलब साथी, ऐसे याद रखना, सह मतलब साथी, ऐसे करके। अब देखो बच्चों यहां पर हम कैसे जोड़ सकते हैं कि मतलब जैसे हमें अगर दिया हुआ है इनके एकलक, एक इनके एकलक दिए हुए हैं, तो कहता है एकलक से कहेगा कि इनका बहुलक क्या बनेगा, ठीक है, ऐसे प्रश्न आते हैं। या फिर बहुलक बना हुआ है, इससे एकलक, इनके एकलक कौन कौन से होंगे, है ना, बहुलक दिए हुए हैं, इनके एकलक कौन कौन से होंगे, ऐसे प्रश्न आ सकते हैं। तो देखना बच्चों इसमें थोड़ी सी हम चर्चा करते हैं यहां पर। जब आप इनको ऐसे तोड़ेंगे तो क्या बनेगा, यहां पर एक बनेगा मूलक, यहां मूलक बनेंगे, यहां मूलक और यहां मूलक, ऐसे तो तोड़ सकते हैं ना, द्विबंध जो है हम इनको ऐसे तोड़ सकते हैं कि नहीं, देखो सारे मूलक। उसी तरह से इनके क्या बनेंगे, यहां मूलक बनेंगे और यहां मूलक बनेंगे, समझ में आ रहे। अब क्या करेंगे बच्चों, ये दोनों जो है ये दोनों आपस में तो आबंध बना लेंगे और बाकी ये और ये क्या होते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे। तो देखो ये वाला जो अंत है, ध्यान से समझना इसको, ये वाली जो अंत है ये क्या होगा, आगे और जुड़ता जाएगा। तो देखो यहां पर सी एच टू है, देखो सी एच टू ये वाले ध्यान से देखना, ये सी एच टू हो गया यहां पर, उसके बाद सी एच सी एच, फिर क्या है बच्चों द्विबंध, देखो द्विबंध इस कार्बन में, फिर आगे क्या है सी एच टू, यहां पर देखो ये सी एच टू हमारे पास है, ये क्या हो गया सी एच टू। फिर क्या करेंगे हम दूसरे का लेंगे, वैसे इनका जोड़ेंगे हमने सी एच टू, ठीक है, यहां सी एच टू है ना, ये सी एच टू, उसके बाद यहां से देखो इनके भी क्या बन रहे हैं, यहां और यहां। अब देखो क्या करना है, इनको जोड़ रहे हैं यहां पर, देखना ये और ये आपस में जुड़ रहे हैं, ये आपस में जुड़ रहे हैं। तो देखो सी एच टू यहां पर एक दो तीन चार, ध्यान से समझना इसको, क्योंकि इसको तोड़ने के लिए, इनको तोड़ने के लिए कह सकता है, कहता है कि इससे इनके बच्चों के नाम बताएं, है ना, ऐसे प्रश्न आता है, इनके बच्चों के नाम बताएं। तो हम क्या कर, करना चाह रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि आपको ऐसा कुछ जुगाड़ हो जाए जिससे कि आप इनको पहचान सकते हैं। तो देखो यहां पर जैसे हमने कहा ना, इनको सबको सबसे पहले बच्चों क्या करोगे, सबका क्या बना लोगे, मूलक बना लेना। मूलक बनाना तो आसान है, देखो इनका एक इलेक्ट्रॉन यहां दे देना, एक इलेक्ट्रॉन यहां दे देना, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर दे दिया, यहां पर मूलक बन गए। अब इनमें से जो अंदर वाले हैं, अंदर वाले उनको क्या कर देना, जोड़ बना, यहां पर क्या कर देना, द्विबंध लगा देना, ठीक है। अब यहां पर देखो ये क्या होगा, यहां पर एक मूलक बना हुआ है, अब ये मूलक को छोड़ देंगे ताकि आगे, इस मूलक को छोड़ देंगे ताकि आगे और अभिक्रिया मतलब और इसका श्रृंखला में वृद्धि होती रहे। तो देखो बच्चों इनको अगर आप जोड़ते हैं तो क्या हो गया, यहां से देखना ये वाली, यहां पर देखना एक, अब कार्बन की संख्या देखना एक दो तीन चार पांच छह, तो देखो एक दो तीन चार पांच छह, हमेशा ध्यान देना अगर आपको कार्बन की संख्या यहां पर छह दिख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जब बहुलक बनाएंगे उन छह को योजक, उनको जोड़ के फिर आगे वही छह बार बार क्या होते जाएंगे, क्रम में वो क्या होते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे, ठीक है। तो यहां पर जैसे हमने कहा, तो ये कार्बन किससे जुड़ा बच्चों, इनके साथ जुड़ा, ठीक है। यहां पर मैं दूसरे कलर से लगा देता हूं, तो ये कार्बन इनके साथ जुड़ गया। तो देखो चार कार्बन पहले CH2, CH द्विबंध CH, CH2, उसके बाद इस पर क्या है हमारे पास, इस CH पर एक PH समूह है, तो ये देखो PH है, आगे क्या है CH2 है, तो इस तरह से, और ये क्या होता जाएगा, चलता जाएगा, है ना। ऐसे कुछ और प्रश्न करेंगे, ठीक है, ऐसे कुछ और प्रश्न करेंगे। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा कैसे हम जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, बुना एस, क्या बोलते हैं, ब्यूना एस, ठीक है। अब देखो कुछ महत्वपूर्ण योगज बहुलक के हम उदाहरण देखते हैं। तो पहली क्या है बच्चों, पॉलीथीन या पॉलीइथीन जिसको बोलते हैं, पॉलीथीन। तो देखो बच्चों इथीन तो आप बना सकते हैं, बिल्कुल सही, CH2 और CH2, ठीक है बच्चों। अब इसमें कितने कार्बन आपको दिख रहे हैं, हमेशा ध्यान में यह बात रखनी चाहिए आपको कि हमारे पास जो एकलक हैं उसमें कितने कार्बन हैं, और उतने ही कार्बन क्या होते जाएंगे, बार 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 क्रम में बढ़ते जाएंगे। तो यहां पर कितने दिख रहे हैं, दो, सर दो दिख रहे हैं। तो इथिन, अब ऐसे ही इनके अनंत बहुत सारे इथिन के समूह है ना, ये यहां पर जैसे, तो ये क्या होगा, इनको आप रेडिकल बनाओगे, इनका मूलक बनाओगे, तो आप क्या कहोगे, CH2, CH2, ठीक है, ऐसे, और ये क्या होगा बच्चों, ये चलता जाएगा, ठीक है ना, ऐसे करके चलता जाएगा। अगर मैं कहता हूं बच्चों CH3, CH द्विबंध CH2, मान लो बच्चों हमने आपको ये दिया, ठीक है, इनका आपको, इनका आपको बनाना है बहुलक। आप कोशिश करें इसका बहुलक कैसे बनाएंगे। तो देखो बच्चों हमेशा ये तो हमारा यहां पर तो कोई मूलक नहीं बनेंगे, मूलक कहां बनेंगे, यहीं पर बनेंगे। तो देखना बच्चों सबसे पहले सर्वप्रथम आप क्या करेंगे, CH, देखो हमारे पास है CH ऐसे, अब इस पर क्या है, एक मिथिल समूह है CH3, अब यहां पर इधर जोड़ेंगे, फिर यहां पर क्या हो गया हमारे पास, यहां पर देखो CH2, फिर ये क्या हो जाएगा, ये समूह क्या हो जाएगा, है ना, ये समूह बार बार ऐसे, मतलब अगर आप इनको और जोड़ोगे तो इनके दो दो जोड़ोगे तो और बनेगा, तीन जोड़ोगे तो और बनता जाएगा, ऐसे ही चलते जाएगा। हमेशा ध्यान रखना, ये ऐसे जो जो साइड में है है ना, उनको साइड के साथ जोड़ना और इनको आपस में क्या करते जाना है, जोड़ते जाना है, ठीक है। इस तरह से हम देखते हैं कि हम कैसे क्या कर सकते हैं, इनको बना सकते हैं। कुछ यहां पर जैसे आ, देख रहे हैं, जैसे यहां पर हो गया ना, ये इथिन के जैसा ही ना, CH2 CH2, तो यहां पर क्या हो गया CF2, ये हमारे पास यही है ना, देखना ये जो हमारे पास एकलक हैं, ये यही है C F two C F two है ना, C F two C F two, और वो क्या हुआ है, उनका जो द्विबंध है वो द्विबंध खत्म हो गया है। तो इथिन में भी हमने वैसे ही तो किया, इथिन में भी वैसे ही किया। तो वैसे ही अभी मैंने जैसे आपको बताया प्रोपाइलिन में, ठीक है, देखो प्रोपाइलिन, तो यहां पर हमने क्या किया, ये यहां पर मूलक बना, यहां पर मूलक बना, और इनको क्या कर दिया, जोड़ दिया, और ये क्या होगा, चलता जाएगा, ऐसे चलते जाएंगे। तो ये हमारे पास इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, ठीक है। अभी मैं कुछ प्रश्न भी आपको आगे करवाऊंगा। अब देखो यहां तक हो गया कुछ महत्वपूर्ण योजक बहुलक, तो योजक बहुलक के कुछ उदाहरण हमने दिया। अब देखो बच्चों यहां पर थोड़ा सा हम बात करते हैं, जो घनत्व की बात करते हैं, तो देखो एक होता है अल्प घनत्व पॉलीथीन। अल्प घनत्व का मतलब क्या होता है, जिसका घनत्व कम है। यहां पर 1000 से लेकर 2000 तक के उच्च देखो इसको कैसे बनाते हैं, 1000 से 2000 तक के उच्च वायुमंडलीय दाब और 350 से 570 केल्विन तापमान पर डाइऑक्सीजन अथवा पेरोक्साइड की लेस मात्र उपस्थिति में हम क्या करवा सकते हैं, बहुलकन द्वारा प्राप्त किया जाता है। मुक्त मूलक योजक और हाइड्रोजन परमाणु अपहरण से प्राप्त अल्प घनत्व पॉलीथीन है ना, एलडीपी। इससे प्रश्न आते हैं कि संरचना अत्यधिक शाखित होती है। इन बहुलकों में रेखी श्रृंखला शाखित होती है जैसे कि नीचे दिया गया है। तो देखना ध्यान से, इनमें प्रश्न आते हैं कि इनमें एलडीपी है ना, जिसको शॉर्ट में हम एलडीपी और एचडीपी बोलते हैं। तो एल देखिए ऐसे याद रखना, एल मतलब होता है लो, कम, तो जब कम होगा तो वहां पर ब्रांचिंग मतलब ज्यादा शाखित होगी, और जब कम है तो कम हो, कम होने पर क्या होता है, यहां पर देखना उच्च तापमान, कम से उच्च तापमान, उल्टे याद रखना, ठीक है। तो ये आपको एनसीईआरटी में जितना दिया हुआ है उतना से आपका काम चल जाएगा, ठीक है। यहां पर क्या कहा, क्या क्या यहां पर होने चाहिए, क्या होने चाहिए, उच्च वायुमंडलीय दाब और 350 से 570 केल्विन तापमान, ठीक है। और यहां से देखते हैं प्राप्त किया जा सकता है मुक्त मूलक योजक द्वारा हाइड्रोजन परमाणु अपहरण से प्राप्त अल्प घनत्व पॉलीथीन की संरचना अत्यधिक शाखित होती है। देखो अभी हमने बताया ना, ये क्या है, अल्प घनत्व पॉलीथीन है ना, पॉलीथीन अत्यधिक शाखित होती है। इन बहुलकों में रेखी श्रृंखलाएं शाखित होती हैं जैसा कि नीचे चित्र में प्रदर्शित किया गया है। ये जैसे उदाहरण के लिए आप देख रहे हैं, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं, है ना। अब देखो अल्प घनत्व पॉलीथीन सामान्यतः आकृति और कठोर परंतु लचीली और विद्युत की अल्प चालक होती है। ये सारी चीजें, इसका उपयोग तो याद रखना बच्चों, इसमें प्रश्न क्या आते हैं, कुछ उदाहरण और इनके उपयोग विद्युत वाहक, यही तो याद करने आपको, विद्युत वाहक तारों में, तारों के विद्युत रोधन और निष्पीड़न बोतलों, खिलौनों और लचीले पाइपों में निर्माण में किया जाता है। आप ये बताओ कि इनको, इनको जो हमारे पास लो डेंसिटी है ना, एलडीपी है, ठीक है। तो इनका जो इस्तेमाल होता है, इनका इस्तेमाल हम ये जो तार होते हैं, तारों को तारों को कोटिंग में, तारों के ऊपर जो लेज लगाते हैं उसमें हम यूज करते हैं। क्यों इसका इस्तेमाल इसमें क्यों करते हैं? कारण ये है कि ये क्या होता है, थोड़े लचीले होते हैं, और लचीले होते हैं तो वो क्या होता है, जैसे हम चाहे वैसे मुड़ सकते हैं, ठीक है। तो इनके कुछ उदाहरण अगर देखते हैं तो उदाहरण क्या होता है बच्चों, कुछ उदाहरण इसके निष्पीड़न बोतल, जैसे अगर प्लास्टिक की बोतल की बात करते हैं जिसमें पानी भर के आता है, ठीक है, पानी भर के आता है, जैसे छोटे छोटे मतलब जैसे ट्रेन में जब हम जाते हैं तो उसमें बोतल में पानी मिलता है, वो सारा इसका उदाहरण हो सकता है, ठीक है। तो इनको हम क्या बोलेंगे, एलडीपी। अब अगर हम उच्च घनत्व की बात करें, उच्च घनत्व पॉलीथीन, ये एथिन के किसी हाइड्रोकार्बन विलायक में ट्राई एथिल एल्युमिनियम और टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड, याद रखना बच्चों ये महत्वपूर्ण है, ट्राई इथाइल है ना, T I tri ethyl aluminium L A L E T three और plus T I C L four, ये चीज है ना, टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड, इनको हम बोलते हैं बच्चों जिगलर नेटा उत्प्रेरक, जिगलर नाटा, कौन सा, जिगलर नाटा उत्प्रेरक। तो यहां पर याद रखना जो उच्च घनत्व वाले, उच्च घनत्व वाले जो हम यहां पर बहुलक बनाते हैं तो उसमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं, है ना, T I C L four और A L E T three, tri ethyl aluminium chloride और टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड, है ना। जैसे उत्प्रेरकों की उपस्थिति में 333 से 343 केल्विन ताप और 6 से 7 वायुमंडलीय दाब पर बहुलकन करने से प्राप्त होती है। इस प्रकार निर्मित उच्च घनत्व पॉलीथीन में रेखीय अणु होते हैं, जैसा कि नीचे प्रदर्शित किया गया है। इसका घनत्व विनिष्कुंडलन के कारण उच्च होता है। उच्च घनत्व पॉलीथीन भी है ना रासायनिक रूप से अधिक अक्रिय, अधिक कठोर और दृढ़ होती है। बाल्टियों, कूड़ेदानों, बोतलों, पाइपों आदि के निर्माण में प्रयुक्त होते हैं। बोतल में कौन सा बच्चों, जैसे बीस लीटर की जो बोतल आती है, जो घरों में हम लोग पानी मंगाते हैं कभी कभी, वो बोतल जो टफ होते हैं, हार्ड होते हैं, ठीक है। कूड़ेदान, कूड़ेदान आप देखते हैं आपके कमरे में रहता है कूड़ेदान, है ना, कूड़ेदान, बाल्टियों, बाल्टी वगैरह जो बनाते हैं, इनमें यह क्या होता है, इस्तेमाल होता है। तो हमेशा याद रखना, जब हम बात करते हैं एलडीपी, तो एलडीपी में क्या होता है, उच्च तापमान, ठीक है, और उच्च दाब। और एचडीपी मतलब यहां पर अगर देखते हैं उच्च घनत्व वाले, तो उच्च घनत्व में कम तापमान, उल्टा होता है, ठीक है। ये ज्यादा क्या होते हैं, मजबूत होते हैं। कौन, हाई डेंसिटी वाले ज्यादा मजबूत होते हैं। और ज्यादा अगर ब्रांचिंग, ज्यादा अगर शाखा की बात करें तो एलडीपी वाले क्या होते हैं, ज्यादा शाखित होते हैं, और इसमें क्या होता है, इस तरह से श्रृंखलाबद्ध होते हैं जो एक दूसरे से काफी मजबूती से जुड़े रहते हैं, ठीक है। तो ये दोनों में क्या हो गया, अंतर हो गया एलडीपी और एचडीपी में। तो क्योंकि हमें आपको यहां से कुछ प्रश्न भी आते हैं, इसलिए आपको इसे क्या करनी है, ध्यान में रखनी है।
अब देखो कुछ उदाहरण हम लेते हैं, पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिन, जिसको टेफ्लॉन भी कहा जाता है। देखो नाम से आपको समझ में आना चाहिए, पॉलीटेट्राफ्लोरो, तो यहां पर देखो बच्चों टेट्राफ्लोरोइथिन, तो सबसे पहले आप क्या बोलोगे, टेट्राफ्लोरो मतलब ये सी डबल बॉन्ड सी और एफ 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 और एफ, इसको क्या बोलेंगे, टेट्राफ्लोरोएथीन बोलेंगे, टेट्राफ्लोरोइथीन। अब इनको, अब इनको जब हम जोड़ेंगे तो मैंने क्या बताया आपको, कुछ नहीं करना है, यहां से जो द्विबंध है अभी मैंने सिखाया आपको, कुछ नहीं करना है, ये द्विबंध को हटाओ, द्विबंध को हटाओ और ऐसे ही इस पर क्या लगा दो, एन लगा दो। द्विबंध को हटाया, द्विबंध को हटाया और यहां पर एक डैश लगा के इस पर क्या लगा दिया, एन लगा दिया। बहुत आसान है, अगर आप इसको लॉजिकली देखें तो बहुत आसान है। इसको क्या बोलते हैं, टेफ्लॉन। क्या बोलते हैं बच्चों, टेफ्लॉन, ठीक है। और ये फुल्ली फ्लोरिनेटेड है ना, फुल्ली फुल्ली फ्लोरिनेटेड मतलब हम कहेंगे पूर्णतः, पूर्णतः फ्लोरिनीकृत, है ना, फ्लोरिनीकृत, फ्लोरीकृत, फ्लोरिनीकृत हम कह सकते हैं। तो पूर्णतः फ्लोरी या फुल्ली फ्लोरिनेटेड है ना। यहां पर देखो कोई भी हाइड्रोजन आपको दिख रहा है क्या, नहीं ना। तो प्रश्न आता है कि इनमें से बताओ कौन सा फुल्ली फ्लोरिनेटेड हमारे पास क्या है, पॉलीमर है, या फुल्ली फ्लोरिनेटेड पॉलीमर इनमें कौन है। ऐसे प्रश्न आए हुए थे jee mains में, तो यहां से हम बता सकते हैं, ऐसे शब्द से ही पता चलता है, टेफ्लॉन। तो टेफ्लॉन में एफ आता है ना, तो ऐसे याद रखना कि यहां पर क्या है, फ्लोरीन होगा, पूरी तरह से यहां पर फ्लोरीन होंगे। तो यहां पर ऐसे ही, मतलब कहने का मतलब अगर बोलोगे बच्चों सी ऐसे C F two C F two फिर C F two C F two, ऐसे ही क्या होते जाएंगे, ऐसे जुड़ते जाएंगे, है ना। ये अनंत तक क्या होंगे, ऐसे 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 ये अनंत तक क्या होंगे, जुड़ते जाएंगे, ठीक है, अनंत तक जुड़ते जाएंगे। जैसे बच्चों एक और उदाहरण मान लो, ये तो हो गया हमारा, ये जैसे इथीन होता है तो इसको हम इसका बहुलक बना सकते हैं, ठीक है। अगर मैंने आपको मान लो बच्चों हमने आपको ये दिया, ये पीएच, चलो फिनाइल लेते हैं हम लोग, फिनाइल, ठीक है, फिनाइल लिया, सीएच द्विबंध CH2। अब इनका हमें कहता है इनका, इनका बहुलक लिखें, इनके बहुलक लिखें। आपके लिए प्रश्न ये है, इनके बहुलक लिखें, तो कैसे लिखोगे, कैसे लिखोगे? इसको क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम कहते हैं स्टाइरीन। अभी देखना, स्टाइरीन बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, स्टाइरीन। अब देखो स्टाइरीन, इसका बहुलक कैसे लिखोगे, तो देखो कुछ नहीं करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया, इनका क्या बनाओ, मूलक बनाओ, इनका मूलक बना लिया। अब जैसे ही मूलक बना लिया तो देखो बच्चों पीएच, और यहां पर सी एच, देखो इस पर क्या है, एक हाइड्रोजन है, सी एच इस पर मूलक, मतलब ये जुट जाएगा आगे, क्योंकि आगे भी तो बढ़ते जाएंगे, वो मूलक क्या करेंगे, अगले वाले जो अणु है उनके साथ जुड़ते जाएंगे। फिर यहां पर क्या है, सी एच टू, फिर ये क्या होते हैं, ऐसे ऐसे क्या होते जाएंगे, ऐसे जुड़ते जाएंगे इनके एन, है ना। ये हो जाएगा हमारा पॉलीस्टाइरीन। देखो ये स्टाइरीन है, शब्दों में इनके नाम छुपे होते हैं तो ध्यान से देखना। स्टाइरीन, स्टाइरीन से बन गए हमारे पॉलीस्टाइरीन, है ना, स्टाइरीन, पॉलीस्टाइरीन, एक्राइलोनाइट्राइल, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल, ऐसे ही देखना हम ना, हम लोग उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो यहां पर सबसे पहले हमने टेफ्लॉन की बात करी, तो टेफ्लॉन कैसे बनता है, इस पर क्या प्रश्न आता है, इस पर कभी प्रश्न यह आ सकता है कि ये कैसा है, ठीक है, मतलब ये फुल्ली फ्लोरिनेटेड होता है, इसमें पूरी तरह से फ्लोरीन होता है। तो प्रश्न आता है कि बताओ इनमें से कौन फुल्ली फ्लोरिनेटेड हमारे पास क्या है, बहुलक है। तो ऐसे प्रश्न आ सकते हैं। और मैंने आपको ये बताया कि कैसे हम जोड़ते हैं, ये चीज भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए। अगर ये दिया हुआ है तो क्या आप इसका, क्या आप इसका एकलक नहीं बना सकते, जहां पर है जोड़ा हुआ है ना उनको जोड़ दो और उसको द्विबंध में बना दो यहां पर, ठीक है, ऐसे चलता जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो एक्राइलोनाइट्राइल, देखो बच्चों एक्राइलोनाइट्राइल, तो इसको क्या बोलते हैं, देखना सी एच टू द्विबंध सी एच और सी एन, इसको बोलते हैं एक्राइलोनाइट्रिल। क्या बोलते हैं, एक्राइलोनाइट्रिल। अब अगर मैं पूछता हूं इसका आप बहुलक बनाएं, इसका आप बहुलक बनाएं तो कितना आसान है, कैसे करोगे। सर्वप्रथम आप बच्चों क्या करेंगे, इनका बहुलक बनाने के लिए सबसे पहले जो जहां पर द्विबंध है पहले तो उसको क्या करो, सी एच टू एक रेडिकल मतलब मूलक, और यहां पर सी एच एक मूलक, और इस पर क्या है, पी एच समूह है, सॉरी सी एन समूह हमारे पास है, सी एन है, ठीक है, ये बात आ गई। तो यही चीज, यही जो हमारे पास यूनिट है, यही हमारे पास क्या होगा, बार बार चलता जाएगा। तो अब क्या करोगे, इसको कर दो गायब, इसको कर दो गायब। सर क्यों गायब किया, ये एक तरह से मैं बता रहा हूं आपको याद करने का तरीका कि कैसे आप इसको याद, इसको गायब क्यों करेंगे, क्योंकि सर इसके आगे भी तो कुछ जुटेंगे, इसके आगे भी तो कोई आएंगे, इसके आगे भी तो कोई आएंगे, इसीलिए, इसीलिए अपने को ये क्या कर देना है, ये हटा देना है, ठीक है। इसको हटा दिया और अपने को मिल गया, देखना सी एच टू, यहां से सी एच टू था, सी एच टू और सी एच, देखना बच्चों अब यहां पर ये हमने कर दिया, यहां जो मूलक था वही आगे जुड़ा हुआ है, यहां जो मूलक था वही आगे जुड़ा हुआ है। अब यहां पर हम क्या लिख देंगे, सी एन। तो ये क्या हो गया, देखो है क्या, यही है ना पॉलीएक्राइलोनाइट्रिल, है ना, और नाइट्रिल, एक्राइलोनाइट्राइल से पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल, है ना। और यहां पर क्या लगा देंगे हम लोग, एन लगा देंगे, तो हो गया ये पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल। तो यहां पर देखो पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल के परऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में योजक बहुलक से पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल बनता है। यहां पर हमने पेरोक्साइड क्यों लिया, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं क्या, योजक बहुलक, है ना। मतलब यहां से क्या हो रहा है, एक एक करके जुटते जा रहे हैं, ये आबंध टूट रहे हैं और वो क्या होते जा रहे हैं, जुटते जा रहे हैं। अब इस आबंध को तोड़ने के लिए, इस क्रिया को शुरुआत करने के लिए किसी को तो होना चाहिए। वही वो किसी को कौन है, वो किसी को इस कौन है, वो आपका पेरोक्साइड है, है ना। पेरोक्साइड यहां पर शुरुआत करता है, तो इसी को पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल यानी कि पान बोलते हैं बच्चों, याद रखना, इसको पान भी बोलते हैं, पान, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल। तो ये सारी चीजें, छोटी छोटी चीजें भी आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये हो गया। अब हम अगली अगर हम बात करते हैं बच्चों, अब हम बात करते हैं संघनन बहुलक। संघनन का मतलब क्या होता है, यहां पर दो चीजें जुटेंगी और जुट के कुछ चीजें यहां से क्या होंगी, निकलेंगी। जैसे पानी हो गया, साधारणतः पानी निकलता है, अमोनिया हो गया, या कोई ऐसे कुछ, मतलब कुछ इनके जो उत्पाद हैं वो निकलेंगे, संघनन होगा यहां पर, ठीक है। हमने योजक बहुलक पढ़ा, योजक बहुलक में कुछ उदाहरण हमने पढ़ा, जैसे टेफ्लॉन पढ़ा, ठीक है, पॉलीथीन पढ़ा, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल पढ़ा। इन सब में जहां पर द्विबंध, साधारणतः द्विबंध वाले जहां पर होते हैं ना, द्विबंध द्विबंध, उसमें साधारणतः कौन सा होता है, वो योजक या श्रृंखलाबद्ध, श्रृंखला वृद्धि बहुलक, ठीक है। अब यहां पर हम बात करते हैं संघनन बहुलक अथवा पदसह वृद्धि बहुलक। तो संघनन बहुलक में अगर हम बात करते हैं बच्चों, इस प्रकार के बहुलक में सामान्यतः दो क्रियात्मक समूह एक लकों, है ना, द्विक्रियात्मक एकलकों की पुनरावृत्ति संघनन अभिक्रिया होती है। अब हम समझेंगे ये क्या होता है, ठीक है। इन बहु संघनन अभिक्रियाओं के परिणाम स्वरूप सरल अणुओं, है ना, जैसे जल, क्या क्या निकल सकता है, जल निकल सकता है, अल्कोहल, हाइड्रोजन क्लोराइड इत्यादि, मतलब कुछ ऐसे सरल अणु, HCl निकल जाएगा, ठीक है। हम देखेंगे इसके बारे में। जैसे बच्चों यहां पर हम इथिलीन ग्लाइकोल लिया हमने, इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरेफ्थेलिक अम्ल, इसको क्या बोलते हैं, टेरेफ्थेलिक अम्ल। यहां पर जैसे आपने देखा ना बेंजीन पर दोनों साइड COH, तो इसको बोलते हैं टेरेफ्थेलिक अम्ल। तो ये क्या बना रहा है देखना, यहां से, यहां पर CH2, CH2OH, CH2OH और CH2OH, और यहां पर क्या बन रहा है देखना। हमें हमेशा ध्यान में रखना है कि ये किस तरह से जुटते हैं। हमें अगर हमारे पास दो यूनिट है, दो हमारे पास टुकड़े हैं, दो खंड हैं, तो इनमें देखना बच्चों कैसे हम जोड़ सकते हैं। तो यहां से क्या होगा, ये आगे, ये आगे का जो OH है, CH2OH, CH2O, अब ऐसे ही चलता जाएगा। मैं इसको यहां पर थोड़ा आगे इसका बनाता हूं, यहां पर देखना, ऐसे हम बना सकते हैं इसको अगर आप समझना चाहते हैं। देखो यहां पर हमारे पास C H two और अपने पास क्या है ओ एच, ठीक है बच्चों, फिर सी एच टू और ओ एच है, ऐसा लिख दिया हमने। और अपने पास यहां पर देखना सी ओ और क्या है ओ एच, देखो यहां से, फिर यहां पर हमारे को क्या दिया हुआ है पी एच, ये हमारे पास, फिर यहां पर क्या है सी ओ ओ एच, देखो अब ये तो हमारे पास हो गया। अब यहां से क्या होगा, अपने को क्या करना है, यहां पर संघनन बहुलक होगा, तो संघनन बहुलक में कुछ ना कुछ यहां से जो साधारण जो अणु होते हैं वो निकलते हैं, जहां से, जैसे कि यहां से क्या होगा, यहां से जल निकलेंगे, मतलब अगर आप यहां से ऐसे जल निकालते हो, ठीक है, यहां से क्या हो जाएंगे, जल निकल जाएंगे। अब ये क्या हो जाएगा देखना, वैसे ही अब देखो इधर भी तो ऐसा ही होगा, देखो यहां पर एक और फिनाइल, मतलब दो मैं इसका खंड लेके बात करता हूं, सी ओ ओ एच है यहां पर लिखा हमने, तो यहां से भी क्या होगा बच्चों, यहां से भी क्या होगा, जल निकलेगा, ठीक है, जल निकलेगा, ऐसे चलता जाएगा ना यहां से, तो देखो सी ओ ओ ऐसे खंड क्या होते जाएंगे, चलते जाएंगे। तो बहुत सारे हम अगर एक को मान के चलते हैं, एक को लेके चलते हैं, तो यहां से क्या होगा, जल निकल जाएगा। यहां से देखो बच्चों, यहां से जल निकल गया, तो अंत में हमारे पास क्या बच रहा है, कुछ ऐसा बच रहा है सी एच टू, फिर यहां पर ओ, क्योंकि इसका ओ रह रहा है तो जो कार्बोक्सिलिक अम्ल था उनका क्या बन रहा है, OH जा रहा है, तो उसके अनुसार यहां पर एक ओ रहेगा और यही क्या होगा, इसी की बार बार पुनरावृत्ति होती जाएगी, C H two O C O और यहां पर हमारे पास पी एच है, सी ओ, और ये क्या होगा, ये ऐसा ही चलता जाएगा, ये क्या होगा, ऐसे ही चलता जाएगा। तो यहां पर इसको क्या बोलते हैं, टेरिलीन, या जिसे हम कहते हैं डेक्रोन, टेरिलीन या डेक्रोन, क्या बोलते हैं, टेरिलीन और डेक्रोन। तो क्या होता है, इथाइलिन ग्लाइ, यहां पर प्रश्न आता है डेक्रोन के, डेक्रोन के जो एकलक हैं वो कौन कौन से हैं, तो याद रखना इथाइलिन ग्लाइकोल, इथाइलिन ग्लाइकोल और क्या लिखेंगे, टेरेफ्थलिक अम्ल। तो देखो ना शब्द में आप इसको पकड़ना, टेरिलीन, टेरेफ्थलिक अम्ल, टेरिलीन, टेरेफ्थलिक अम्ल, टी से दोनों स्टार्ट हो रहा है, तो ऐसे इसको याद रख सकते हैं। एक बार अगर इसको रिवीजन करेंगे, दोबारा पुनरावृत्ति करेंगे तो आपको निश्चय ही इसकी क्या होगी, इसको आप याद रख सकते हैं। अब कुछ महत्वपूर्ण संघनक बहुलक के हम उदाहरण ले रहे हैं, ठीक है, जैसे पॉलीएमाइड, देखना बच्चों पॉलीएमाइड कहने का मतलब क्या होगा, यहां से अमाइड है ना, कार्बोक्सिलिक अम्ल, और ये क्या होंगे, निकलते जाएंगे। जैसे नाइलॉन सिक्स, नाइलॉन सिक्स सिक्स, इसका मतलब क्या हुआ, इसका विचरण हेक्सामिथाइलिन डायमीन एवं एडिपिक अम्ल से होता है। तो देखना बच्चों एडिपिक अम्ल किसे कहते हैं, हेक्सामिथाइलिन डायमीन, देखना ध्यान से, दो चीजें यहां पर है और यहां पर कैसा आबंध बनेगा, अमाइड। तो प्रश्न आते हैं कि नाइलॉन में कैसा आबंध है, कौन सा आबंध है, इसके बारे में भी देखेंगे। तो देखना बच्चों सी ओ एच है एडिपिक अम्ल, देखो यहां पर चार है ना, यहां पर चार है, तो देखना ये जो छह है, छह और छह, छह और छह बोला है ना, नाइलॉन सिक्स, ये छह क्या बताया था, कार्बन की संख्या, तो नाइलॉन सिक्स सिक्स। तो देखना बच्चों यहां पर हमारे पास C H two, C H two, C H two और सी एच टू कितने हो गए? चार। सर चार हो गए, ठीक है। अब यहां पर देखना हमारे पास कार्बोक्सिलिक अम्ल भी तो सी ओ ओ एच और यहां पर क्या है सी ओ ओ एच। इसे हम क्या कहते हैं? इसे कहते हैं एडिपिक अम्ल, है ना, एडिपिक एसिड, एडिपिक अम्ल। वैसे अगर हम इसकी बात करते हैं बच्चों, यहां पर भी हम क्या कर रहे हैं, नाइलॉन सिक्स, मतलब यहां पर देखो सी एच टू के कितने ले रहे हैं, सी एच टू के छह ले रहे हैं, सी एच टू के छह। अब यहां पर क्या होगा बच्चों, जितना बोलेगा, ध्यान से समझना, यहां पर जो अम्ल होगा, अम्ल में जितना कहेगा उसका दो कम यहां पर कार्बन लेंगे। क्या लेंगे? दो कम कार्बन लेंगे। कहने का मतलब क्या हुआ, यहां से एक कार्बन चला गया, चला गया, ये एक कार्बन चला गया, क्यों? कार्बोक्सिलिक में, कार्बोक्सिलिक अम्ल में। तो यहां पर कितने बचेंगे? छह, सॉरी चार बचेंगे। यहां पर कितने? चार। और यहां पर क्या हमारे पास एन एच टू समूह है, एन एच एच, यहां पर भी बच्चों एन एच और एच। तो होगा क्या, यहां से देखो क्या होगा, यहां से पानी निकलेंगे, यहां से क्या करोगे, पानी निकालोगे। तो जब बच्चों यहां से पानी निकलेगा तो देखो सी ओ एच ऐसे चलता जाएगा, यहां से एन एच, देखना क्या बच रहा है, यहां से, यहां से पानी निकालो, ऐसे इन दोनों में क्या होगा, आबंध होगा, तो सी ओ एन एच। तो देखो बच्चों सी ओ एन एच, ये जुटा, ये जुटा, ये देखो सी ओ एन एच, ध्यान से देखते जाना, बहुत ही लॉजिकल है, मतलब इसमें जो है ना ऐसे बोलोगे याद कितना करें, तो याद उतनी नहीं करनी पड़ेगी जितना यहां पर लॉजिकल है। तो देखो यहां पर सी ओ एन एच सबसे पहले तो इसको पकड़ा, देखो बच्चों इसका सी ओ और यहां पर एन एच, ये यहां से जल निकाला, पहले इनको देखो, इनको ध्यान से देखो, ठीक है, इनको देख लिया, उसके बाद ये कर लिया, उसके आगे बच्चों देखो, उसके आगे देखो, इसमें अगर हम इधर वाले की बात करते हैं तो आप इसको पहले लिखो या बाद में लिखो, आपको कंफ्यूजन नहीं होने चाहिए। देखो यहां पर हमने इसको बाद में लिखा है, तो देखो C H two whole six, C H two whole six, फिर एन एच है, एन एच है, फिर उसके आगे C H two whole four, उसके बाद सी ओ, तो यहां से क्या हो जाएगा बच्चों ओ एच। जब यहां पर अगर हमारे पास एन एच टू रहेगा एच एच, जब यहां से निकालोगे तो क्या होगा, यही तो निकलेगा। देखना ध्यान से देखना, इसको बहुत ही ध्यान से देखना। तो यहां से यही तो निकलेगा, इसका ओ चला जाएगा, कार्बोक्सिलिक अम्ल का ओ चला गया। तो बच्चों क्या हम ऐसे कुछ लिख सकते हैं क्या, इसमें कोई समस्या है क्या? यहां से क्या होगा, एन एच टू निकल जाएगा। कहने का मतलब यहां पर जितने हमने लिए उतने ही पानी निकल जाएंगे, ठीक है। जितने हमने यहां पर देखो ना, दो हमारे से यहां से क्या हो गया, दो लिए तो दो निकल जाएंगे, ठीक है। जितने लेंगे उतने, क्योंकि ये जुटते जाएंगे ना, जितने एक एक लिए तो एक निकल गया, दूसरा लिया तो दूसरा निकल गया, ऐसे करके। साधारणतः अगर बच्चों ये आपको दिया रहता है, ध्यान से समझना, ये अगर दिया रहता और आपसे कहता कि इनका एकलक बताएं तो कैसे करते सर? अगर हमें ये दिया रहता और इसका एकलक बोलता तो सबसे पहले ध्यान में आता क्या ध्यान में आता कि कहां कहां पर आबंध बना है, अमाइड आबंध बन रहा है। तो सबसे पहले अमाइड को तोड़ो, सबसे पहले अमाइड को तोड़ो। तो हम क्या करेंगे, देखना यहां पर, यहां पर तोड़ रहे हैं। तो अब देखो NH2 है ना, NH2, तो N इसमें तीन आबंध, एक दो, देखना ध्यान से, नाइट्रोजन का एक दो, दो आबंध है, इसके बाद एक हाइड्रोजन, मतलब NH2 होता है, अंत में NH2 होता है। तो सर्वप्रथम आपने क्या किया, NH H कर दिया। बाकी यहां पर क्या है, CH2 whole six, बाकी यहां पर फिर क्या बनेगा, NH2, ऐसे बन गया, ये बन गया। अच्छा इधर वाले की अगर बात करते हैं बच्चों, इधर वाले की देखो C द्विबंध O है, फिर अपने पास क्या है CH2, कितनी बार है, चार बार, ध्यान से समझते जाना। फिर यहां पर क्या है, C द्विबंध O। अब जब C द्विबंध O आ रहा है तो हमने इस अध्याय में जो पढ़ा है वो कार्बोक्सिलिक अम्ल तो पढ़ा है, एडिपिक अम्ल पढ़ा है, तो इसका मतलब यहां पर कहीं ना कहीं OH होगा, यहां पर कहीं ना कहीं OH होगा। तो इस तरह से आप इनके एकलक भी निकाल सकते हैं। तो बहुलक दिया रहेगा तो एकलक निकालना है, एकलक दिया रहेगा उनके बहुलक बनाने हैं, बहुत साधारण है। ये क्या हो रहा है, ये एक तरह से संघनन बहुलक है। कौन से है, संघनन बहुलक। तो यहां पर कैसा आबंध बन रहा है बच्चों, ये एक अमाइड आबंध बन रहा है। नाइलॉन सिक्स में अगर पूछा जाए आबंध का नाम क्या है तो अमाइड। देखो ना बच्चों यहां पर इसको आप बोलते हैं ना सी ओ एन एच टू, इसको क्या बोलते हैं, अमाइड बोलते हैं। तो यहां पर सी ओ एन एच है, तो इसमें क्या समस्या है, सी ओ एन एच है, तो कौन सा आबंध हो गया, अमाइड आबंध। तो नाइलॉन में कैसा आबंध होता है, अमाइड आबंध, ठीक है। नाइलॉन में कैसा आबंध, अमाइड आबंध, ठीक है, ऐसे करके। अब देखो नाइलॉन सिक्स हो गया। अगर आपसे पूछता, मान लो बच्चों मैं ऐसे एक काल्पनिक मैं एक आपको दे रहा हूं, अगर मैं कहता नाइलॉन पांच नाइलॉन छह, अगर मैं ऐसे करता नाइलॉन पांच नाइलॉन छह, तो यहां पर हम क्या करते, नाइलॉन पांच नाइलॉन छह, तो हम करते एक्स वाई वाले भी आ सकते हैं, जरूरी नहीं कि छह छह आए। कई बार क्या होता है नाइलॉन छह, नाइलॉन छह का मतलब क्या हुआ, मतलब यहां पर छह हमारे पास अणु होंगे। कुछ हम उदाहरण और लेते हैं, ठीक है। आपको ये समझ में आया क्या, कैसे हमने तोड़ा, कैसे तोड़ा, ठीक है। अब हम बात करते हैं बच्चों नाइलॉन छह, तो क्या होता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे प्रश्न भी आए हुए हैं कई बार, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। अब देखो बच्चों नाइलॉन छह, तो जब आपको ऐसा कुछ दिया हुआ है तो आप क्या करेंगे, इनका इनका करना है बहुलक। ये नाइलॉन छह जो बनता है, नाइलॉन छह बनता है कैप्रोलैक्टम से। किसे बनता है, इसको बोलते हैं कैप्रोलैक्टम, ठीक है बच्चों। जैसे हमारे पास अगर ऐसा कुछ है NH, ठीक है, CH2 whole N, मान लो ऐसा है, ठीक है, ये कैसे, ये कुछ दिया हुआ है, इसको थोड़ा सा अच्छे से बना देखो C द्विबंध O, ठीक है, फिर यहां पर हमारे को दे रखा है NH और यहां पर ऐसा है CH2 और मान लो इसके N है और ये हो गया। तो ये क्या हो गया हमारा, इससे हम अगर N की वैल्यू, अगर N का मान यहां एक कम होना चाहिए, ठीक है, जितना कहेगा ध्यान से समझना, नाइलॉन छह बोला, नाइलॉन छह बोला, इसमें क्या हो गया, यहां पर पांच हो गए, ठीक है, क्योंकि एक कार्बन तो यहां पर है ना, एक कार्बन तो है ना यहां पर। अगर बोलेगा नायलॉन एट, अगर हालांकि है नहीं, नायलॉन एट बोलता तो यहां पर क्या लेते, नायलॉन मतलब सात लेते, एक सीओ लेते इधर, एक एनएच लेते। समझ में आ रही है? ऐसे करके। अब देखो बच्चों यहां एन है ना, तो हम कैसे बना सकते हैं, इनका हम करेंगे जल अपघटन। तो यहां पर देखना बच्चों, इसको तोड़ो, ठीक है, इनको जब अपने तोड़ा, ठीक है, इनको जब हमने जल अपघटन इसका किया तो देखो क्या होगा, यहां से यहां पर H लगाओ, इधर OH लगाओ, लगा दिया। अब क्या होगा, ये ऐसा कुछ बना क्या, ऐसा कुछ बना क्या, देखो N H H, देखो उसके बाद हमारे पास क्या है, ये सी एच टू, देखना ये वाली C H two, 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 पांच बार, तो मैंने पांच बार लिख दिया सी एच टू, ठीक है बच्चों। उसके बाद क्या है हमारे पास, पांच बार यहां लिखना है, पांच। उसके बाद क्या है, सी द्विबंध ओ, ओ एच। अब ये क्या होंगे, ये क्या होंगे, यही तो जुटते जाएंगे। तो इन्हीं को, इन्हीं को, क्योंकि ये एक हमारा हो गया, एक, एक यूनिट है ना, एक खंड, एक टुकड़ा हुआ ये। अब ऐसे ही अनगिनत टुकड़ों को जोड़ते जाएंगे ना, ऐसे ही अनगिनत टुकड़ों को जोड़ते जाएंगे। तो यहां पर देखना बच्चों क्या कुछ ऐसे बना, यहां पर हम बात करते हैं एन एच टू और यहां पर सी एच टू कितनी, पांच, और सी ओ ओ एच, इनके ऐसे ही बनेंगे। देखो बच्चों एन एच एच फिर सी एच टू होल फाइव और सी ओ ओ एच। तो देखना ऐसे टूटते जाएगा क्या, ऐसा यहां से पानी निकालते जाएंगे, बोलो। तो देखो क्या हुआ, ऐसे यहां से भी ये टूटेगा, यहां से भी ये ऐसे टूटता जाएगा। और ध्यान से समझना इनको, ठीक है, ऐसे टूटते जाएंगे। तो देखो सी द्विबंध ओ, यहां देखो सी द्विबंध ओ, फिर क्या है हमारे पास C H two, C H two, कितनी बार लेंगे पांच, फिर क्या है एन एच, फिर ये क्या होता जाएगा, ऐसे ही तो चलते जाएंगे चलते जाएंगे चलते जाएंगे, ठीक है। तो ये, ये हो गया हमारा नायलॉन सिक्स। तो बच्चों नायलॉन सिक्स किससे बना है, कैप्रोलेक्टम। किससे बना है, कैप्रोलेक्टम। तो कहते हैं नायलॉन, ये कैप्रोलेक्टम को जल के साथ उच्च ताप पर गर्म करने से प्राप्त किया जाता है। नायलॉन छह का उपयोग टायर की डोरियों, वस्त्रों, रस्सियों के निर्माण आदि में किया जाता है। तो यहां पर जब आबंध, कौन सा आबंध है इसमें, कौन सा आबंध है, बोलोगे सर अमाइड आबंध है, सी ओ एन एच है ना, नायलॉन। तो इस तरह से हम देख सकते हैं। चलो आगे की बात करते हैं। अब हम बात करते हैं पॉलीस्टर, ठीक है, पॉलीएस्टर। हालांकि इसके बारे में तो हमने चर्चा कर ली है ना, ये एडिपिक टेरेफ्थैलिक एसिड के बारे में है ना, टेरिलीन बनाया था हमने। अब यहां पर देखना पॉलीएस्टर, तो पॉली, अब एस्टर आबंध वाली की बात करते हैं, किसकी, पॉलीएस्टर, एस्टर आबंध। तो यहां पर देखना बच्चों, यह द्विकार्बोक्सिलिक अम्लों और डायोल के बहुल संगठ संघनन से उत्पाद होता है। पॉलीएस्टर का सर्वोत्तम उदाहरण डेक्रोन, ठीक है, डेक्रोन या टेरिलीन, जिसको अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया था। उदाहरण की अगर बात करें जैसे यहां पर हमने बात करी थी ना डेक्रोन, तो यहां पर देखना हमने क्या लिया, इथाइलिन ग्लाइकोल सीओएच, तो यहां पर कैसा हो रहा है, एस्टर आबंध बन रहा है। तो इसको एक बार देख लेते हैं, ठीक है। तो पॉलीएस्टर है ना, टेरिलिन या डेक्रोन जिसको बोलते हैं। तो पॉलीएस्टर में क्या हो रहा है देखो यहां पर हम क्या, यह द्विकार्बोक्सिलिक अम्लों और डायोल के बहुसंघनन उत्पाद हैं। पॉलीएस्टर का सर्वज्ञात उदाहरण है डेक्रोन, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। डेक्रोन के बारे में प्रश्न भी पूछा गया है। तो देखो बच्चों इस कैसे होता है, या एथिलीन ग्लाइकोल, तो बना लो एक बार, ethylene glycol, ethylene glycol C H two C H two O H और ओ एच हो गया एथिलीन ग्लाइकोल। और टेरेफ्थलिक अम्ल, अभी बताया हमने टेरेफ्थलिक अम्ल क्या होता है, ये सी ओ एच और इधर भी हम ले लेते हैं सी ओ ओ एच और सी ओ ओ एच, ये क्या हो गया टेरेफ्थलिक अम्ल। और ये क्या इथाइलिन ग्लाइकोल, ठीक है। और टेरेफ्थलिक अम्ल को मिश्रण को 420 से 460 केल्विन ताप पर जिंक एसीटेट एंटीमनी ट्राइफ्लोराइड, तो ये है हमारे पास क्या है, उत्प्रेरक है, कि उपस्थिति में जब गर्म करते हैं तो पहले दी गई अभिक्रिया की तरह ही निर्मित होती है। अब देखो डेक्रोन रेशा क्रीजरोधी है और इसका उपयोग सूती तथा ऊनी रेशे के साथ सम्मिश्रण करके तथा सुरक्षा हेलमेट आदि में कांच प्रबलन पदार्थों की तरह भी किया जा सकता है, मतलब इस तरह से। तो यहां पर हमने क्या बताया आपको कैसे हम बना सकते हैं। तो ये क्या होगा, यहां से पानी निकल जाएगा, ये सारे क्या है संघनन बहुलक हैं, तो पानी निकल जाएंगे, तो पानी निकलेंगे तो क्या होगा, यहां से ये चला गया, तो कौन सा आबंध बन रहा है इनके बीच में देखना, सी एच टू यहां पर ओ रहेगा, फिर सी एच टू, फिर यहां से क्या हो गया सी द्विबंध ओ, ठीक है, और यहां पर ओ है, और यहां से क्या हो गया हमारे पास सी द्विबंध ओ, फिर ऐसे चलता जाएगा ना ये, इनका क्या होगा ऐसा ही वृद्धि होता जाएगा, इसको क्या बोलते हैं डेक्रोन, क्या बोलते हैं डेक्रोन, यहां पर लिखा ना डेक्रोन, ठीक है, डेक्रोन अथवा टेरिलिन, या इसको बोलते हैं टेरिलीन, डेक्रोन या टेरिलीन। तो ये इस तरह से हम कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे की हम बात करते हैं, एक बहुत ही महत्वपूर्ण है जिसको हम कहते हैं फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड की बात करते हैं, बहुलक, बेकेलाइट और संबंधित बहुलक, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें हम क्या करते हैं, फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड बहुलक सर्वाधिक पुराने संश्लेषित बहुलक है, बहुत पुराना है। यह फिनॉल की अम्ल अथवा क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में फॉर्मेल्डिहाइड के साथ संघनन अभिक्रिया द्वारा प्राप्त करते हैं। तो यहां पर इसीलिए इसको फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड भी कहा जाता है, है ना, फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड। तो यहां पर देखना फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड या बेकेलाइट, है ना, फिनॉल फॉर्मल, तो प्रश्न आते हैं बेकेलाइट में क्या क्या होते हैं, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड, और इनके अलग अलग रूप भी हम देखेंगे यहां पर।
तो हम बात करते हैं यहां पर, तो देखो बच्चों कैसे इसमें एक दूसरे से जुड़ते जाते हैं, इनके बारे में हम अभी चर्चा करेंगे। तो फिनॉल व्युत्पन्नों के विचरण से होता है, जो पुनः फिनॉल के साथ अभिक्रिया करके ऐसे यौगिक बनाते हैं जिसमें आपस में CH2 समूह के माध्यम से जुड़ी वलय होती है। प्रारंभिक उत्पाद एक रैखिक उत्पाद हो सकता है, ठीक है, जैसे नोबोलेक जिसका उपयोग प्र-, प्रलेपों में होता है। नोबोलेक मतलब कोटिंग मटेरियल के तौर पर, जहां पर जैसे किसी का कोटिंग किया जाता है जैसे बर्तनों वगैरह में, तो उसमें होता है, है ना, कोटिंग मटेरियल के। अब देखो कैसे होता है। देखो बच्चों हमारे पास थोड़ा सा आप यहां पर ध्यान दें, फिनॉल है, ये क्या है, फिनॉल, और हमने क्या लिया बच्चों, फॉर्मेल्डिहाइड, देखना COH। और बात क्या कह रहा है यहां पर, हम क्या करेंगे, उत्प्रेरक या फिनॉल की अम्ल अथवा क्षार उत्प्रेरक। तो मान लो बच्चों हमने यहां पर अम्ल ले लिया, ठीक है, OH, OH मतलब क्षार अथवा अम्ल। तो होता क्या है, तो सबसे पहले यहां से क्या होगा, ये चलो मान लो हमने यहां पर अम्ल लिया, ठीक है, तो होगा क्या, आपको पता है साधारणतः ये क्या करेगा, ये यहां से इस हाइड्रोजन को ले लेगा। पहले इसको ध्यान से देखना, ये हाइड्रोजन को लिया तो कुछ ऐसा बना क्या, एच सी द्विबंध ओ एच, इस पर एक धनायन आएगा, बोलो इस पर धनायन आया एच, ऐसा बना। अब क्या होगा, ये जो आबंध है बच्चों ये ऐसे क्या करेगा, ये टूटेगा, क्योंकि ऑक्सीजन एक ऐसी परमाणु है, एक ऐसा परमाणु है जहां पर इन पर अगर धनायन आता है तो ये क्या होता है, ये बहुत ज्यादा स्थायी नहीं होता है, ये अस्थायी होता है। इसीलिए अगर हम बात करते हैं एच सी ओ एच ऐसे बना, और यहां पर एच, अब यहां से अगर आप बात करते हैं तो क्या बन जाएगा, यहां पर कौन सा आयन आएगा, धनायन आएगा, यहां पर धनायन आया। अब यहां पर आपको पता है कि ये जो हमारे पास फिनॉल है बच्चों, ठीक है, इस पर द्विबंध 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 ऐसा है, द्विबंध है। अब अपने पास क्या है, एच सी ओ एच और एच, और इस पर कैसा चार्ज है, धनायन। तो यहां पर हम नाभिक रागी है ना प्रतिस्थापन अभिक्रिया करा सकते हैं, है ना, योजन अभिक्रिया। तो अब यहां से देखो नाभिक रागी स्थापन अभिक्रिया, ये यहां पर आक्रमण करेगा, है ना, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, है ना, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो बच्चों क्या होगा कि एक बार हम इसकी पूरी क्रियाविधि नहीं लिखते हैं तो OH है, तो कहां कहां ये जुड़ सकता है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कहां कहां पर हो सकता है, एक ऑर्थो पर हो सकता है और पैरा पर हो सकता है, ऑर्थो और पैरा पर हो सकता है। तो क्या हम यहां पर इसको CH2OH लिख सकते हैं क्या बच्चों, ये बन सकता है। अब अगर यही CH2OH आपस में जुड़ते जाएं, ध्यान से समझना, अगर यही CH2OH आपस में जुड़ते जाए तो एक लीनियर, एक लीनियर क्या बनेगा, श्रृंखला, एक लीनियर श्रृंखला बनेगी, राइट, एक लीनियर श्रृंखला बनेगी। तो ये तो यहां तक हमें समझ में आ गया, फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड तो इस तरह से हो गया। अब इनके अगर हम संरचना की बात करते हैं, देखना यहां पर हमने आपको बता दिखाया, इसमें क्या दिख रहा है आपको, फिनॉल है, फॉर्मल्डिहाइड, H plus और OH माइनस है ना, एसिड या बेस, तो ये बना, ये बन सकता है, साथ में ये भी बन सकता है, मैंने अभी बताया क्या ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर आ सकते हैं, या तीनों जगह पर ऑर्थो पैरा मतलब और ऑर्थो और पैरा, हर एक ऑर्थो पैरा पर क्या आ जाए, आ, ये सारे क्या हो जाए, अभिक्रिया हो जाए, तो ये सारे बन सकते हैं। अब देखना इसमें अगर इनके आपने बहुत सारे लिए, एन यूनिट्स लिए, एन टुकड़े लिए, है ना, इनके एन अणु लिए और ये इनके साथ H plus के साथ, तो ये क्या होगा, ऐसे ही चलता जा रहा है क्या, ऐसे चलता जाएगा। ये देखो यहां पर, ये जो यहां पर है, ये CH2, ये CH2 इनका है, ये CH2 इनका है, ये CH2 इनका है, ऐसे चलता जाएगा, ऐसे चलता जाएगा। एक क्या होगा, एक श्रृंखला बनेगी, एक श्रृंखला बनेगी, है ना, सीधी श्रृंखला बनेगी। इसको अपन लोग क्या बोलेंगे, नोवोलेक, नोवोलेक, ठीक है ना, समझ में आया। फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड में अगर एक सीधी श्रृंखला बन रही है तो नोवोलेक हो गया। और ये कैसे बना, ये आपको समझ में आ गया। ये सारे क्या हो रहे हैं, ये संघनन पॉलीमर हो रहा है, ठीक है। अब देखो, अगर, अगर हम यही काम थोड़ा सा इसके बारे में देखें, फॉर्मल्डिहाइड के साथ गर्म करने पर नोवोलेक त्रियक बंधन निर्मित करते हैं, एक दुर्गलनीय ठोस बनता है, मतलब बहुत ही हार्ड बनता है, जिसे बेकेलाइट कहते हैं। यह ताप दृढ़ बहुलक होता है जिसे गलाकर दोबारा ढाला और उपयोग में लाया नहीं जा सकता है। तो प्रश्न आते हैं एनसीईआरटी, इसीलिए ये दो जो अध्याय हैं आपके, एक तो आपके ये बहुलक हो गए और केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, है ना, वो जो दो आपके अध्याय, इनमें पूरी तरह से सिर्फ और सिर्फ आप एनसीईआरटी करें, चाहे जो JEE मेन हो, एडवांस हो, वहां मतलब नीट हो, तो हर जगह से इन्हीं में से सिर्फ एनसीईआरटी से प्रश्न आते हैं। और ये बहुत ही आसान अध्याय है ना। थोड़ा सा इसको क्या करना, रिवीजन मतलब इसको पुनरावृत्ति करके जाना, परीक्षा से पहले एक बार जरूर पढ़ के जाना, क्योंकि इससे प्रश्न आते ही हैं और इतना आसान प्रश्न कि आप आसानी से बन ले जाओगे। ऐसे मैं आपको प्रश्न भी दिखाऊंगा कि कैसे कैसे प्रश्न आते हैं। उसमें यह पूछता है कि इनके, जैसे कि मैं शुरू से आपको बताते आ रहा हूं कि इनके एकलक क्या है, बहुलक क्या है, तो तोड़ने भी मैंने सिखाया। अभी और कुछ प्रश्न करेंगे तो आपको और ज्यादा क्या होगा, इस पर और ज्यादा समझ बढ़ेगी इसमें। अतः बेकेलाइट बनने में नवलक बहुलक की लंबी श्रृंखला आपस में त्रियक आबंध से जुड़ी होती है। बेकेलाइट का उपयोग कंघी, फोनोग्राफी, है ना, रिकॉर्ड अभिलेखों, विद्युत स्विचों, है ना, इलेक्ट्रिक स्विच जैसे होता है ना, हम लोग जहां पर आ, स्विच बल्ब होता है, स्विच बोर्ड होता है, बर्तनों के हत्थे बनाने में क्या जाता है ये सर। बर्तन का हत्था मतलब जैसे होता है ना, कुकर का ढक्कन जैसे आप पकड़ते हैं तो वो वाला क्या होता है, इन्हीं का बना रहता है। तो देखो अब यहां पर हम बात करते हैं, बैकेलाइट। तो बैकेलाइट में क्या होता है, देखो अभी हमने पढ़ा क्या, नोवोलक। नोवोलक में क्या होता है, एक सीधी श्रृंखला ऐसी ऐसे चलते जा रहे। अब बैकेलाइट में क्या होगा, ऐसे है, ऐसे है, ठीक है, ऐसे, मतलब ये क्या होगा ना, और ज्यादा शाखित होते जाएंगे, शाखाएं उसमें बढ़ जाएंगे और ज्यादा वो क्या होगा, मजबूत होता जाएगा। ये चीज हम बात करेंगे। अब देखो जहां पर, क्योंकि हमने अभी आपको बताया, तो अब आप बात करेंगे बैकेलाइट की, तो ये भी क्या है, है तो फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड। अब देखो ये बैकेलाइट है, ये क्या है बच्चों, ये बैकेलाइट बोलेंगे इसको, क्या है, बैकेलाइट। तो इसमें हमने देखा कि यहां पर जैसे ये एक यहां पर जुड़ा था, एक यहां पर और यहां, ऑर्थो पैरा ऑर्थो, हर एक ऑर्थो और पैरा। अब जैसे हमने आपको क्या बताया था, ये हमारे पास फिनॉल है, ये फिनॉल है, ये फिनॉल है, और हमने क्या किया था, फॉर्मल्डिहाइड के साथ, है ना, एसिड उत्प्रेरक की उपस्थिति में हमने इसको क्या कराया था, जब हम एसिड के साथ किए थे ये क्या बन रहा था, ये कुछ ऐसा बन रहा था सी ओ एच, एच और एच, और इस पर क्या धनायन। अब ये धनायन है तो इलेक्ट्रॉन रागी जो विस्थापन अभिक्रिया होगी, क्योंकि फिनॉल में आप देखेंगे, फिनॉल में क्या होता है, अगर इनका आप अनुनादी संरचना बनाते हैं, एक बार ऋणायन ऑर्थो पर आएगा, मतलब अगर मैं इसको संक्षेप में ऐसे लिखूं ओ एच, ठीक है, तो एक बार ऋणायन यहां आएगा, एक बार ऋणायन यहां आएगी, एक बार ऋणायन यहां आएगी। कुछ आ रहा है समझ में क्या, ऐसे ऋणायन यहां यहां पर आएगी। अब देखो बच्चों इस पर कैसा आयन है, ये धनायन है, तो ऑब्वियसली जो धनायन है, धनायन और ऋणायन के बीच में क्या होगा, आबंध बनेगा। धनायन और ऋणायन के बीच में क्या होगा, आबंध बनेगा। इसलिए हमने क्या किया, इन दोनों को जोड़ा। अब देखो ये या तो ऑर्थो स्थान पर जुड़ सकता है, पैरा स्थान पर जुड़ सकता है, मेटा स्थान पर, या हर एक स्थान पर भी जुड़ सकता है, क्योंकि यहां पर हम एक ही एक मुख्य उत्पाद की नहीं बात कर रहे हैं, जितने भी हमारे पास बन रहे हैं उसके अनुसार हम देख रहे हैं। अब यहां पर जैसे हमने इसको लिया, देखना हमने क्या किया, ये लिया, जैसे यहां पर हम बात करते हैं, जैसे बच्चों हमने ये लिया, देखो यहां पर OH है, यहां पर क्या बन रहा है CH2OH, यहां पर भी क्या बन रहा है CH2OH, देखना इधर भी क्या बन रहा है CH2OH। अब क्या होगा, अब कैसे हम कह सकते हैं, अब इसके पड़ोस में भी तो ऐसे हमारे पास है ये OH, अब यहां पर भी CH2OH है, तो क्या होगा, ये पानी ऐसे निकलते जाएंगे CH2OH है ना, पानी निकलते जाएंगे और ये आपस में क्या होते जाएंगे, जुटते जाएंगे, आपस में क्या होते जाएंगे, ये आपस में ऐसे CH2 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 आबंध से क्या होते जाएंगे, जुटते जाएंगे। तो यहां पर देखो CH2 है ना, ऐसे आपस में जुटते जाएंगे, नीचे भी जुट सकते हैं, ऊपर भी जुट सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये वाला क्या होगा, और भी ज्यादा क्या होगा, और ज्यादा मजबूत होगा, जिसे आप बैकेलाइट कहते हैं। और बैकेलाइट ज्यादा मजबूत, ज्यादा ठोस होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको देख सकते हैं। अब हम अगली अगर बात करते हैं मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड, है ना, मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड, जिसको मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड बहुलक भी कहते हैं।
तो देखो बच्चों इसको, इसका नाम क्या है, मेलामाइन। देखो फॉर्मल्डिहाइड में दो, एक तो हमने कहा फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड, फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड में नोवोलेक और बेकेलाइट। अब हम मेला, मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड की बात करते हैं, तो मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड में हमारे पास क्या हो रहा है, ये रेजिन मध्यवर्ती बनेगा और इसका बोलो मेली, मेलामिन बहुलक, है ना, मेलामाइन पॉलीमर, मेलामाइन, है ना। तो इसके एक लक जो होंगे इसी से तो बने हैं। तो अब यहां पर वैसे ही हो रहा है ना, यहां से देखो एच सी एच ओ है, अब यहां से क्या हो सकता है, यहां पर ये ऐसे हमारे पास ये एन एच टू समूह है, अब देखो ये हमारे पास सी ओ एच एच, तो ये क्या करेगा, यहां पर आक्रमण करेगा, ये टूटेगा और आपको कुछ ऐसे बनेगा, यहां एन एच और सी, यहां ओ एच हो जाएगा और ये एच और इधर हमारे पास मेलामाइन, मेलामाइन समूह, तो ऐसे जुड़ते जा रहा है। अब बहुलकन कराएंगे इनका, बहुलकन कराएंगे तो देखो इधर से भी टूटते जाएगा। ये एक हमारे पास, अगर मैं इनकी बात करूं, देखना एन, ये एन एन, ये देखना। अब देखो बच्चों यहां से हमारे पास क्या एन एच फिर सी, यहां से क्या बन रहा है C H two O H आया, C H two O H आया। वैसे यहां से भी अगर हम देखते हैं एन एच टू है, एन एच टू, तो अब क्या होगा, इनके जो सी एच टू ओ एच हैं, ठीक है, यहां पर इसको इस साइड लिख देते हैं ओ एच है, तो अब क्या होगा, यहां पर ये अगले जो हमारे पास अणु है, अगली जो अणु है, ठीक है, अगली जो अणु है वो क्या करेगा, यहां से ऐसे अगर हम देखते हैं, ये देखो एन एच टू है, एन एच टू, तो इसको ऐसे लिख लो एन एच और एच, फिर हमारे पास क्या है, ये ऐसे एन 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 और ये हमारे पास है ना, और यहां से क्या है हमारे पास, अगेन एन एच और C H two O H. अगर हमने दो को जोड़ा तो यहां से पानी निकाल दो, अगर हमने दो को जोड़ा, अगर सिर्फ हमने दो को जोड़ा तो ऐसे निकाल दोगे, तो क्या ऐसा कुछ बन रहा है क्या, N H C H two, N H C H two बन रहा है, एन एच सी एच टू बन रहा है, और ऐसे ही तो बहुत सारे अनगिनत अणु क्या होते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे, अनगिनत अणु जुड़ते जाएंगे। तो इसको हम बोलते हैं मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड। तो फॉर्मल्डिहाइड में दो याद रखना, क्या क्या, एक तो बेकेलाइट और एक नोवोलैक, फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड। नोवोलैक में एक होता है एक सीधी श्रृंखला जुड़ती जाएगी, और बेकेलाइट में होता है ज्यादा मजबूत, मतलब उसमें तीन चार तरह से हर एक ओर से क्या हो जाएगा, उसमें शाखित, वो ज्यादा शाखित होंगे, वो ज्यादा मजबूत होंगे। उसी तरह से हमने मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड की बात करी तो मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड का बहुलकन होने से हमें मेलामिन बहुलक मिलता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इनके कुछ उदाहरण दें। इन अभिक्रियाओं में प्रत्येक पद का उत्पादन भी एक द्विक्रियात्मक स्पीसीज होती है और संघनन का अनुक्रम चलता रहता है। देखो अभी मैंने बताया संघनन वो अनुक्रम चलता रहेगा, है ना। मैंने दो आपको बना के दिखाए कि दो अणु आपस में कैसे जुड़ते हैं। अब संघनन क्या होगा, अनगिनत चलता रहेगा।
प्रत्येक पद में एक भिन्न प्रक्रियात्मक समूह युक्त स्पीसीज निम्नलिखित होती है और यह एक दूसरे पर निर्भर नहीं करते, अतः इस प्रक्रिया को पदशः वृद्धि या है ना बहुलकन भी कहते हैं। एथिलीन ग्लाइकोल और टेरेफ्थैलिक अम्ल की अन्योन्य क्रिया से टेरिलीन अथवा डेक्रोन का बनना इस प्रकार के बहुलकन का उदाहरण है। तो हमने अभी थोड़ी देर पहले इसके बारे में चर्चा करी, ठीक है। हम अब हम बात करते हैं सहबहुलक, है ना। हमने समबहुलक, सबहुलक इनके बारे में चर्चा करी। अब हम बात करते हैं सबहुलक। तो सबहुलक में क्या होगा, यहां पर अभिक्रिया जिसमें एक से अधिक प्रकार के बहुलकों का मिश्रण होता है, करने पर एक सबहुलक होता है। सबहुलक केवल श्रृंखला वृद्धि बहुलकन से ही नहीं अपितु पदशः वृद्धि बहुलकन द्वारा भी बनाए जा सकते हैं। इसकी बहुलकी श्रृंखला में प्रयुक्त किए गए प्रत्येक एकलक की इकाई इकाइयां होती है, कई इकाइयां होती है। उदाहरण के स्वरूप ब्यूटा वन थ्री डाइन और स्टायरीन का मिश्रण एक सबहुलक। तो आपको मैंने समझा चुका है सबहुलक होता क्या है। सबहुलक में हमने दो चीजें ली है ना। ये विशेष मतलब बताने का क्या मतलब है कि यहां पर आपको हमेशा ये ध्यान में रखना है कि जितनी चीजें आपको बताई जा रही हैं उसको आप कैसे अपनी परीक्षा में उनके सवालों को हल करने के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखो यहां पर क्या कर रहे हैं, हमारे पास ब्यूटा वन थ्री डाइन है, ब्यूटा वन थ्री डाइन है, ऐसे देखो ब्यूटा वन थ्री डाइन है, ये अभी थोड़ी देर पहले बताया था इसको कैसे आप हल करेंगे, इसको कैसे, ब्यूटा वन थ्री डाइन है और स्टायरीन है, ब्यूटा वन थ्री डाइन और स्टायरीन। तो यहां पर क्या है, इसी को कहते हैं बुना एस, है ना, ब्यूना एस। तो इसको आप कहेंगे, इसको बारे में हम पढ़ेंगे। तो स्टायरीन है और ब्यूटा वन थ्री डाइन है, ठीक है। इनको जब हम योजन करते हैं तो ब्यूटा डाइन स्टायरीन बहुलक बनता है। ब्यूटा डाइन स्टायरीन क्या होता है, बहुलक बनता है, ठीक है। अच्छा, ये बात तो आगे समझ में। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखो इसके विभिन्न उपयोग हैं। इनका उत्पादन रबर के लेटेक्स से किया जाता है, जो कि रबर का जल में कोलाइडी परिक्षेप है। यह लेटेक्स रबर के वृक्षों से प्राप्त किया जाता है। ये सब ऐसे हैं जो भारत, श्रीलंका, इंडोनेशिया, मलेशिया और दक्षिण अमेरिका में पाए जाते हैं। यूं ही है। प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का एक रैखिक बहुलक है और इसे समकक्ष एक फोर पॉली आइसोप्रीन भी कहा जाता है। चलो ये तो ऐसे जैसे यहां पर आप देखते हैं, देखो प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन टोमिथिल वन वन थ्री ब्यूटाडाइन का एक रैखिक बहुलक है और इसे समकक्ष वन फोर पॉली आइसोप्रीन भी कहा जाता है। देखो यहां पर क्या हो रहा है, हमारे पास वन थ्री ब्यूटाडाइन है, है ना, वन फोर क्या बन रहा है, वन थ्री ब्यूटाडाइन। तो देखना बच्चों यहां से अब हम बात करते हैं एक रैखिक बहुलक, यहां पर हमारे पास आइसोप्रीन है, यह आइसोप्रीन क्या है, खंड है। अब इस आइसोप्रीन में हमने क्या किया, ऐसे ही देखो यहां सी एच टू है, यहां सी एच टू है। अब क्या होगा, यहां पर द्विबंध बन जाएगा इनके बीच में, देख रहा यहां पर देखो एक सी एच थ्री, मैंने जैसे बताया वैसे यहां पर देखना ये सी एच टू है। तो मैंने क्या बताया, यहां पर आप क्या करेंगे, सी देखना सी यहाँ पर द्विबंध है और सी एच टू है, फिर अपने पास सी एच थ्री है, यहाँ पर सी एच है, फिर क्या है बच्चों सी एच टू। तो आप क्या करेंगे, पहले पहले आप क्या करेंगे, इनके बीच में, इनके मध्य देखो ये भी क्या होगा, एक मूलक बनेगा, ये भी एक मूलक बनेगा, तो ये दोनों मूलक बनके यहां पर आबंध बना लेगा और उसके बाद यहां पर जो मूलक बनेंगे और यहां पर जो मूलक बनेंगे वो आपस में क्या होते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे, वो आपस में क्या होते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे। तो यहां पर अगर हम देख रहे हैं तो ये ये यहां पर जैसे ये सी एच टू है, ये सी एच टू, ठीक है, ये सी एच टू, ये और दूसरे अणु का भी यही सी एच टू, और बाकी देखो पीछे अगर देख रहे हैं तो यहां पर सी एच, फिर क्या है उसके बाद वाले में सी एच थ्री, फिर सी एच टू, ऐसे ही तो जुड़ते जाएंगे। तो इसको हम बोलते हैं प्राकृतिक रबर, ठीक है, प्राकृतिक रबर। तो प्राकृतिक रबर का हमारा क्या है, आइसोप्रीन होता है और इसको पूरा पॉली आइसोप्रीन, ठीक है। रबर का वल्कनाइजेशन या वल्कनीकृत क्या होता है, रबर को और अधिक अगर मजबूत बनाना है तो उसमें हम क्या करते हैं, और ज्यादा आबंध लगा देते हैं जिसमें सल्फर का सल्फर आदि जोड़ देते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, वल्कनीकृत रबर। तो वल्कनीकृत रबर में क्या होता है, सल्फर आबंध होते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखेंगे कुछ संश्लेषित रबर जिसको हम नियोप्रीन भी कहते हैं। तो देखो बच्चों क्लोरोप्रीन, संश्लेषित रबर में अगर देखते हैं तो जो क्लोरोप्रीन है उनका बहुलकन कराते हैं तो नियोप्रीन बनता है। तो प्रश्न यहां पर क्या है कि क्लोरोप्रीन का एकलक क्या है, यानी कि नियोप्रीन का एकलक क्या है, तो क्लोरोप्रीन है। तो देखो बच्चों क्या होता है यहां पर, वैसे फिर से आपको मैंने सिखाया बनाने कि कैसे आप इनको बना सकते हो। देखना सी एच टू है हमारे पास, फिर यहां पर देखना बच्चों हमने क्या बताया, यहां पर द्विबंध है, सी एल है, फिर यहां पर सी एच द्विबंध और सी एच टू है। तो पहले मैंने क्या बताया, इसका क्या करो, इसका मूलक बनाओ, तो इसका मूलक पहले बनाया, इसका मूलक बनाया, इनका क्या क्या मूलक बनाया, देखो इनके मूलक बनाए तो ये यहां पर मूलक बनेंगे, यहां पर मूलक बनेंगे, यहां पर मूलक बनेंगे, ये तो ये दोनों मूलक आपस में तो द्विबंध बन गए। देखो सीएल, सीएल वाले और उसके पड़ोस वाले सीएच के आबंध मध्य क्या है, द्विबंध है। उसके बाद ये क्या होगा, सी एच टू, देखो बच्चों सी एच टू ये और ये पीछे वाले भी सी एच टू ऐसे ही रहेंगे ना, जहां जहां मूलक बचते हैं ना उसको छोड़ के बाकी आप बना दे। तो देखो क्या लिख सकते हैं यहां से, देखो सी एच टू, अब जो मूलक है आगे वो जुटेंगे, जो मूलक है वो आगे जुटेंगे। अब देखना यहां से, यहां पर हम क्या करेंगे, सी सी एल, सी एल, देखो यहां पर सी एल और इसके मध्य क्या करेंगे, द्विबंध लगाएंगे, इस पर क्या है सी एच है, फिर आगे क्या है अपने पास सी एच टू है, और ये क्या होगा, यहां पर मूलक बच रहा था तो जो मध्य में जो मूलक आते हैं उनको जोड़ देना है, द्विबंध बनाना और बाकी इनको कर देना है। यहां पर एन। अब अगर आपसे कहता, अगर आपसे कहता कि इनका, कि इनका एकलक क्या है, इनका एकलक क्या है, तो आप क्या करते, इसको मूलक बना लेते। देखना ध्यान से, जहां अंत हुआ है, जहां अंत हुआ उसका मूलक बना लेते हैं।
उसी तरह से यहां मूलक बना लेते। अब इनको भी तोड़ के अब क्या करते, इधर द्विबंध इधर द्विबंध बना लेते, तो आपको एकलक का पता चल जाता, ठीक है। तो ये क्या है, क्लोरोप्रीन। क्लोरोप्रीन का क्या है, नियोप्रीन। क्लोरोप्रीन का बहुलक नियोप्रीन। तो ये हमारा प्रकृति रबड़, ठीक है बच्चों। अब हम बात करते हैं ब्यूना एन। तो ब्यूना एन की अगर बात करते हैं तो यहां पर देखना क्या होता है, कैसे याद करेंगे। तो यहां पर जो हमारे पास जो प्राकृतिक रबड़ है, एक तो आपके पास नियोप्रीन हो गए, ठीक है, नियोप्रीन यहां पर मैं शॉर्ट में लिख देता हूं। तो यहां पर एक तो हो गया नियोप्रीन, नियोप्रीन ऐसे नियोप्रीन। उसके बाद हम देखेंगे बच्चों ब्यूना, ब्यूना एन और ब्यूना एस, ब्यूना एन और एस। यहां पर एन और एस क्या बताता है वो भी हम देखेंगे। अब देखो बच्चों नियोप्रीन के लिए हमने क्या क्या लिया था, हमने लिया था क्या, क्लोरोप्रीन। तो क्लोरोप्रीन क्या होता है ये हमने देखा था, यहां पर द्विबंध Cl और यहां पर द्विबंध, इसको हमने क्या कहा था, क्लोरोप्रीन। और यही क्लोरोप्रीन का क्या हुआ था, बहुलकन हुआ था, तो नियोप्रीन बना था। ब्यूना एन, ब्यूना एन में क्या होगा बच्चों, ये होगा हमारे पास ये, ठीक है, और साथ में हमारे पास एन मतलब बच्चों नाइट्राइल, एन मतलब नाइट्राइल। कौन सा नाइट्राइल हमने पढ़ा है, एक्राइलोनाइट्राइल। तो हम क्या करेंगे, इसमें हम क्या लेंगे, एक्राइलोनाइट्राइल। मतलब यहां पर हमारे पास C H two double bond C H और सी एन, ये हो गया एक्राइलोनाइट्राइल। इन दोनों को हमें क्या करना, अब देखो बच्चों यहां पर क्या करेंगे, इनका भी आप क्या बनाओ, अब इन दोनों में आपको क्या करना है, योजन कराना है, इन दोनों को जोड़ना है। इसका क्या बनाओ, इसका बनाओ रेडिकल, इनका भी बनाओ रेडिकल, ध्यान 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 से, इनका भी मूलक बनाओ, यहां पर आ जाएगा, इनका मूलक बनाओगे यहां तो बीच में द्विबंध आ जाएगा, साइड में क्या आ जाएंगे आपके, साइड में आप क्या यहां पर क्या आ जाएंगे, मूलक आ जाएंगे, साइड में मूलक। अब क्या करोगे, इनका इनका भी आप क्या करोगे, मूलक बनाओगे, तो यहां पर देखना ये ये क्या होगा, ये एक से जुड़ जाएगा। तो देखो इसको मैं आपको यहां दिखाता हूं, देखो ऐसे बनाते जाएंगे। तो देखो अगर आप इनको बनाना चाहते हैं तो देखो ब्यूना एन हमारे पास है, ब्यूना एन, तो ब्यूना एन में क्या होगा, एक तो हमारे पास ये होगा और साथ में ये। तो कैसे जोड़ोगे इनको, कैसे जोड़ोगे इनको, तो देखो बच्चों सी एच टू, देखना सी एच टू ये अंत वाली है, ठीक है, उसके बाद सी एच द्विबंध सी एच, देखना ऐसे ये वाली बीच वाली आ जाएगी, बीच वाली देखना ध्यान से। उसके बाद यहां पर हमारे पास क्या होगा, सी एच टू, ये वाली कार्बन, ये वाली कार्बन, और उसके आगे यहां पर क्या है, ये सी H, और यहां पर क्या बनेगा, सी एन, और यहां पर सी एच टू, और ये ऐसा ही क्या होगा, चलता जाएगा, ऐसे क्या होता जाएगा, चलता जाएगा। देखो तो कार्बन की संख्या देखना हमेशा, दो चीजों को जब जोड़ोगे उनमें कार्बन की संख्या देखना, ठीक है, और वो कार्बन की संख्या जितना यहां पर है ना उतना ही यहां पर होंगे। अगर देखोगे एक दो तीन चार, कार्बन की संख्या चार है, यहां पर पांच छह सात हो गए सात, तो यहां पर भी देखो एक दो तीन चार पांच छह और एक सात। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, और मैंने जैसे बताया उस तरीके से आप करो तो आपको पक्का क्या होगा, अच्छे से आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। अब ब्यूना एस में क्या होगा, ब्यूना एस में क्या क्या जुटेंगे, तो ब्यूना एस में बच्चों होगा आपके पास ये वन थ्री ब्यूटाडाइन तो होंगे ही, और साथ में आपके पास स्टायरीन होंगे, जो कि हमने आपको ये बताया था सी एच और द्विबंध सी एच टू। आप क्या इनके, इनके बहुलक को, इनको जब जोड़ेंगे तो इनका बहुलक बना सकते हैं। आपके लिए ये काम है, दोनों को आपको जोड़ना है। जैसे बच्चों इसको जोड़ा ना, वैसे उनको भी जोड़ना है आपको, और इनको जोड़ के आपको क्या करना है, बनाना है, ठीक है। तो वो बोना एस हो जाएगा। एन यहां पर बच्चों, जो एन यहां पर आ रहा है, इस एन का मतलब क्या होता है, नाइट्राइल, है ना, नाइट्राइल कौन सा, एक्राइलोनाइट्राइल। और एस मतलब होता है बच्चों स्टायरीन, स्टायरीन यहां पर क्या होता है, स्टायरीन। तो ये एस मतलब यहां पर हम बात करते हैं स्टायरीन की। तो देखो यहां पर बच्चों एक प्रश्न है, कह रहा है इनमें से ब्यूना एस जो होता है ना, ब्यूना एस, ब्यूना एस में एस क्या है, एस क्या है, ब्यूना एस में एस क्या दर्शाता है, प्रश्न यही है। In Buna S polymer S stands for, S क्या है, ये jee mains का सवाल है। तो यहां पर हमने अभी बताया था क्या, स्टायरीन। एस क्या है बच्चों, स्टायरीन, अभी बताया था। एस मतलब यहां पर क्या हो जाएगा, स्टायरीन। तो ऐसे प्रश्न आते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं इनके आणविक द्रव्यमान की। आणविक द्रव्यमान की अगर हम बात करते हैं तो देखो बच्चों, बहुलकों का आणविक द्रव्यमान, तो बहुलकों के गुणों उनके आणविक द्रव्यमान आकार और संरचना से घनिष्ठ रूप से संबंधित होते हैं, ठीक है। तो क्योंकि कई बार प्रश्न आता है सीधे, मतलब इस पर सवाल क्या आते हैं, आपको इनके मान दिए रहेंगे और उसके अनुसार आपको इनका मतलब एवरेज, यहां पर देखो इस प्रकार बहुलक परिदृश्य में विभिन्न लंबाई की श्रृंखलाएं उपस्थित होती है, इसलिए इनका आणविक द्रव्यमान सदैव एक औसत के रूप में लेते हैं। अब देखो बच्चों, बहुत सारे, मान लो हमारे पास बहुत, क्योंकि जब बहुलक की हम बात करते हैं तो इसमें क्या होता है, बहुत सारे हमारे पास क्या होते हैं, अणु होते हैं। तो जब कभी भी हम द्रव्यमान की बात करें तो औसत द्रव्यमान की हम बात करते हैं, अणुओं के औसत द्रव्यमान, ठीक है, तो उसको बात करते हैं। व्यक्ति बहुलकों के आणविक द्रव्यमान को रासायनिक और भौतिक विधियों द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। अब इनकी अगर हम बात करते हैं, थोड़ी सी यहां पर हम चर्चा करते हैं। संख्या औसत अनुभार दो तरह के होते हैं, एक संख्या औसत अनुभार है ना, जिसको नंबर एवरेज मॉलिक्यूलर मास बोलते हैं, संख्या औसत अनुभार नंबर एवरेज मॉलिक्यूलर मास, और एक होता है वेट एवरेज मॉलिक्यूलर मास, जिसको हम बोलते हैं भार औसत अनुभार, ठीक है। अब यहां पर अगर बात करते हैं संख्या, तो यहां पर देखना, यदि बच्चों N one, N two, N three अणुओं की संख्या हो, मान लो अणुओं की संख्या क्या, N one, N two, N three ऐसे, ठीक है। और इनके अनुभार क्रम से एम वन, एम टू, मान लो एन वन, एन वन एक, एक तरह के हैं, एन टू दूसरे तरह के हैं, है ना। कहने का मतलब यहां पर जब बन रहा है N one, N two, N three, N four और ऐसे करके जा रहा है, और इसका अनुभार मान लो एम वन है, इसका एम टू है, इसका एम थ्री और ऐसे करके ही जा रहा है। तो ऐसे इन सबके, इन सबके मिलने से हमारा बहुलक का निर्माण हुआ है। तो यहां पर देखेंगे बच्चों इनका औसत अनुभार, तो दो तरह के अनुभार होते हैं, कौन कौन से, एक तो संख्या औसत अनुभार और दूसरा क्या होता है वेट एवरेज मोलर मास, जहां पर हम कहते हैं भार औसत अनुभार। तो देखो बच्चों कैसे करेंगे, इनके जो नंबर है ना एन वन एम वन मतलब पहले का, फिर दूसरे का एन टू एम टू, फिर तीसरे का एन थ्री एम थ्री, ऐसे चलता जाएगा। और नीचे क्या करेंगे उनके टोटल संख्या। तो इस प्रकार से अगर हम करते हैं तो एन आई एम आई इनका क्या है, समेशन है, इनका योग है, योगफल है। समेशन ये क्या बताता है, योगफल आई तक जहां तक होगा, जितने होंगे दस होंगे तो दस तक करेंगे। और नीचे क्या करेंगे, सारे जितने भी अणु हैं उनको क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो हमें क्या मिल जाएगा यहां पर एन आई आई प्रकार के अणुओं की संख्या है जिसका अनुभार एम आई है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कौन सा, संख्या औसत अनुभार। और दूसरी अगर हम बात करते हैं भार औसत अनुभार, तो यहां पर क्या होगा बच्चों, यहां पर हम करेंगे औसत अनुभार है ना, यदि M one M two M three species के भार हो और उनके अनुभार क्रम से एम वन एम टू हो, तो अगर हमें कहता है, मतलब कह रहा है कि एम वन अनुभार क्रम, जैसे एम वन, यदि एम वन स्पीसीज के भार हो, है ना, मतलब इसके इतने जो भी अणु हैं उनका भार मान लो एम वन है और उनका अनुभार ये वाला बड़ी एम है, तो उसमें हम क्या करेंगे, इसको बोलेंगे भार औसत अनुभार। तो यहां पर दोनों में देखना, संख्या नंबर में क्या होगा, कुछ हम संख्या लेंगे, ठीक है, और भार में दोनों भार ही होगा। तो क्या करेंगे एम वन एन वन, तो अब देखो मान लो एम वन भार वाले, मतलब एम वन बड़ी एम वन बड़ी एम वन भार वाले एम वन अणु है, छोटी एम वन, तो टोटल हम इसका क्या करेंगे, टोटल भार क्या हो जाएगा, इनको गुणे कर देंगे। तो यहां पर देखो N M one M one plus M two M two plus M three, तो बस वहां पर क्या है, नंबर था तो नंबर लगा दिया, ठीक है। यहां पर वेट है यानी कि भार है तो भार लगा देंगे, और ऐसे करके यहां पर हम लिख सकते हैं ये चीज, इसको हम क्या बोलते हैं, भार औसत अनुभार। और यहां पर किंतु एम आई एन आई में इसलिए एम डब्ल्यू ये ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि यहां पर है ना एम डब्ल्यू जो हो जाएगा वो किसके बराबर है, एम आई का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि बार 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 ऐसे चलता जाएगा। तो यहां से हम इसको स्क्वायर में लिखते हैं और यहां पर एन आई भार एम आई वाले अणुओं की संख्या है। तो ये दो तरह से है, है ना। अगर प्रश्न आते हैं तो आपको इसमें दिए रहेंगे, इनके मान दिए रहेंगे, कुछ नहीं करना है, मान दिए रहेंगे, उन मान को क्या करेंगे यहां पर आप डाल देंगे, आपके आंसर आ जाएंगे, आपके उत्तर आ जाएंगे। तो बहुत साधारण है ये।
अब कुछ हम उदाहरण देखते हैं जिसको हम कहते हैं जैव निम्नीकरण बहुलक, क्योंकि ये भी आता है। जैव निम्नीकरण बहुलक वैसे बहुलक होते हैं जो क्या हो सकते हैं, जो प्रकृति में जाने के बाद वो उनका अपघटन हो सकता है, है ना, जैविक जीवों के द्वारा अपघटन हो सकता है, ठीक है, तो उनको बोलते हैं जैव निम्नीकरण बहुलक। तो बोलते हैं अनेक बहुलक पर्यावरण निम्नीकरण प्रक्रमों के प्रति सर्वथा प्रतिरोधी होते हैं और इस प्रकार यह बहुलक ठोस अपशिष्ट द्रव्यों के संचयन के लिए उत्तरदायी होते हैं। इस ठोस अपशिष्टों के से गंभीर पर्यावरणीय समस्या उत्पन्न होती है और यह काफी लंबे समय तक अनिम्नीकृत रूप में पड़े रहते हैं। सामान्य जानकारी और बहुलक ठोस अपशिष्टों द्वारा उत्पन्न समस्याओं को ध्यान में रखते हुए कुछ नए जैव निम्नीय संश्लेषित बहुलकों का हम अभिकल्पित और विकसित किया गया है। मतलब क्या होता है बच्चों, बहुत सारे ऐसे बहुलक हैं जो अगर वातावरण में उनको छोड़ दिया है तो, तो सालों साल तक वो ऐसे ही पड़े रहते हैं और जिसकी वजह से मृदा को या फिर और भी दूसरी जो जीव हैं उनको हानि पहुंचती है। तो इसीलिए मनुष्यों के दिमाग में क्या आया कि हम ऐसे कुछ बहुलकों का निर्माण करें जो जैव अपघटनीय हो। मतलब अगर हम मिट्टी में उसको दबा के छोड़ दें और अगर एक साल के बाद निकाले तो वहां से हमें कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि मिट्टी में जो भी कीड़े मकोड़े होते हैं वो उनका क्या कर चुके होते हैं, अपघटन कर चुके होते हैं। तो ऐसे बहुलकों को जिनका जीवों के द्वारा अपघटन हो सकता है उनको जैव अपघटनीय बहुलक बोलते हैं, ठीक है। जैसे इन बहुलकों में जैव बहुलकों की उपस्थिति प्रक्रियात्मक समूह के सदृश प्रक्रियात्मक समूह पाए जाते हैं। मतलब जो प्रक्रियात्मक है उसी के समूह, जैसे यहाँ पर हम थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक अम्ल और थ्री हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक अम्ल, इनका जब हम बना लेते हैं तो पी एच बी भी बनाते हैं, पॉली हाइड्रोक्सी ब्यूटरन है ना, ब्यूटरल्डिहाइड। तो यहाँ पर देखो थ्री हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक एसिड और यहाँ पर हमने थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड एक जैसा है। अब यहाँ पर पी एच बी भी आपको यहाँ पर सीधा प्रश्न क्या आ सकता है, प्रश्न यही आ सकता है, बताइए इनमें, बताएं इनमें कौन से, इनमें कौन से क्या है ऐसे बहुलक जो जैव अपघटनीय है, ठीक है, ये प्रश्न आ सकते हैं, तो इसको याद रखना आप। अब यहां पर देखो ये कैसे बना है, एलिफेटिक पॉलिएस्टर जैव निम्न बहुलकों का एक महत्वपूर्ण वर्ग है। कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण निम्नलिखित हैं, तो poly beta hydroxy butyrate, beta hydroxy valerate, PHBV का ये हमारा पूर्ण रूप है। पॉली, आप हालांकि ये पीएचबीबी है आपको दिया रहेगा प्रश्न में, तो उसके लिए परेशान नहीं होना है। Poly beta hydroxy butyrate, beta hydroxy valerate, ठीक है। अब देखो यह तीन हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक अम्ल और थ्री हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक अम्ल, अभी हमने देखा ना, अभी हमने देखा कि सहबहुलकन से प्राप्त, सहबहुलकन मतलब बच्चों बताओ क्या होता है, सहबहुलकन मतलब क्या होता है, दो हमारे पास अलग अलग तरह के एकलक होंगे उनके जोड़ने से, और समबहुलक मतलब एक ही तरह के, जैसे इथिलीन है ना, पॉलीथीन होता है। पीएचबी का उपयोग विशिष्ट पैकेजिंग अस्थियों में प्रयुक्त युक्तियों और औषधों के नियंत्रित मोचन में भी होता है। कहने का मतलब जैसे होता है कि जो दवाइयां कैप्सूल्स जो आती हैं, ठीक है, उसके ऊपर में एक पतली परत जैसे रहती है, ठीक है, जिसको आप खा जाएंगे, है ना, है तो वो भी पॉलीमर है ना, बहुलक है, लेकिन उसके अंदर में क्या होती है, दवाइयां होती हैं, और वो कैप्सूल होता है, उसको खाने के बाद क्या होता है, जो दवाइयां हैं वो तो आपके शरीर में चले गए, बाकी जो आपके बहुलक थे, जो कैप्सूल था, उनका भी क्या हो जाता है, अपघटन हो जाता है। मतलब ये जैव अपघटनीय, अगर आप ऐसे सोचो, अगर ये जैव अपघटनीय नहीं होता तो क्या होता, तो फिर हम उसको पचा ही नहीं पाते, वो हमारे बॉडी के लिए नुकसानदायक होता, हम उसको नहीं इस्तेमाल कर सकते, उसके लिए कुछ और हमें तरीका ढूंढना पड़ता है ना। तो ये चीज है। अब देखो यहां पर थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटोनिक अम्ल और थ्री हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक अम्ल है ना। तो यहां पर देखो बच्चों क्या हो रहा है, फिर यही वही प्रक्रिया हो रही है। अभी जैसे बताया था कि यहां पर देखो सी ओ ओ एच और इनका जो है ना सी एच टू, जो बीच में हमारे पास ओ एच आ रहे थे, ये जो बीच में इनके जो ओ एच वही यहां से क्या हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं। वो क्या होता है, पानी निकाल रहे हैं और वो आपस में जुड़ रहे हैं। तो यहां पर इसको बोलते हैं पी एच बी बी, क्या बोलते हैं, P H B B, polyhydroxy butyric, है ना, बीटा हाइड्रोक्सी वैलेरेट, ठीक है, ऐसे बोलते हैं। अब देखो यहां पर नायलॉन टू, कुछ और भी उदाहरण नायलॉन के बारे में हमने पढ़ा था, है ना। तो यहां से देखते हैं बच्चों, नायलॉन टू नायलॉन से यह ग्लाइसिन और एमिनो कैप्रोइक का एक एकांतर पॉलीमाइड बहुलक है और जैव निम्नीय है। तो कुछ उदाहरण हमने जैसे बताया ना जैव निम्नीय, तो एक तो हमने पीएचबीबी बताया आपको, ठीक है, याद रखना ये पीएचबीबी, और दूसरा हम किसके बाद बोल रहे हैं, नायलॉन टू नायलॉन सिक्स। तो यहां पर देखो बच्चों नायलॉन टू नायलॉन सिक्स, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हमने चर्चा करी थी, ठीक है, तो वहां पर हम लोग क्या कर रहे थे, नायलॉन टू, तो नायलॉन टू का मतलब क्या हो गया, यहां पर दो हमारे पास सी एच टू समूह है और एमिनो कैप्रोइक अम्ल N H two C H two C O H का एकांतर पॉलीएमाइड समूहक और जैव निम्नीकरण का, आप इस समूहक की संरचना लिख चुके लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो बच्चों यहां पर कैसे आप लिख सकते हैं, यहां पर एन एच टू समूह है, सी एच टू है, तो आप नायलॉन टू नायलॉन सिक्स कैसे लिखेंगे, तो देखना हमारे पास, ये हमारे पास है एन एच टू, फिर क्या है सी एच टू, हमने थोड़ी देर पहले वैसे बताया था, आप कोशिश करना इसको बनाने का, पांच, फिर अपने पास सी ओ ओ एच है, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। उसके बाद हमारे पास यहां पर क्या है बच्चों, देखो एन एच टू, ठीक है, और C H two C O O H है। तो क्या होगा यहां से देखना, यहां से पानी निकलेंगे, बोलो यहां से पानी निकलेंगे, एक हाइड्रोजन निकाल देना, एक हाइड्रोजन रहेगा। तो आप लिख सकते हो यहां से बच्चों एन एच ऐसे, और देखो सी एच टू whole five C O, देखना C H two whole five C O. अब यहां से क्या बना, एन एच, फिर सी एच टू, फिर सी ओ, और ये ऐसे बनता जाएगा एन। तो ये आपके संरचना हो गया है ना, ये इस तरह से हमने संरचना लिखी। तो क्या आप इस संरचना लिख सकते हैं, तो ये आपके संरचना होगी, ठीक है। तो ये क्या है, ये भी जैव निम्नीकरणीय बहुलक है, मतलब जीव इसको क्या करता है, अपघटित कर सकता है, ठीक है। चलिए आप कुछ व्यापारिक महत्व के बहुलक देखते हैं, व्यापारिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। कुछ अन्य बहुलकों को उनकी संरचना उपयोगों से सहित सारणी में दिया गया है। तो आपके बच्चों जो एनसीईआरटी में जो सारणी दी गई है, इन सब के बारे में हमने चर्चा करी है। अगर आप देखेंगे तो इन सभी बहुलकों के बारे में हमने चर्चा की। पॉलीप्रोपिन, देखो पॉलीमर का नाम पॉलीप्रोपिन, तो बच्चों प्रोपिन, कई प्रोपिन को जोड़ते जाओ तो आप क्या करेंगे, आपका काम क्या है, ये जो प्रोपिन है पहले इनकी संरचना बनाएं, ठीक है। इनकी संरचना बनाने के बाद आप इनका क्या करें, बहुलकन करें। पॉलीप्रोपिन मतलब बच्चों प्रोपिन कैसे लिख सकते हैं, C H three, C H और सी एच टू, ये हो गया प्रोपिन। अब क्या करेंगे, इनको कैसे बनाएंगे, मैंने बताया बहुत ध्यान से इसको अगर आपने देखा है तो जरूर बना लोगे। अब मैंने क्या कहा था, आप क्या करेंगे, यहां से एक मूलक यहां बनाएंगे, ऐसे मूलक बनाएंगे, देखना जैसे जैसे मैं कर रहा हूं ऐसे करते जाना। यहां मूलक बनेंगी, जैसे मूलक बनेंगे तो आगे भी तो ऐसे बनते जाएंगे। तो क्या करेंगे, तो देखना बच्चों सी एच थ्री, उसके बाद सी एच यहां पर है, फिर यहां पर क्या है सी एच टू, और ये क्या होंगे, यही ऐसे चलते जाएंगे। तो ये हो गया हमारा, है ना, ये हो गया, समझ में आ रही है। तो किस कैसे हम इसको जोड़ सकते हैं, ये चीज आपको ध्यान में रखना है, कैसे जोड़ सकते हैं इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। ये चीज हमने चर्चा। वैसे बच्चों स्टायरीन, आपको स्टायरीन की संरचना याद है क्या? सर हमें याद है, बहुत अच्छे से याद है सर। ये है बेंजीन और इसमें सी एच द्विबंध सी एच टू। तो फिर यहां पर क्या करेंगे, यहां पर रेडिकल बनेगा, यहां पर मूलक बनेगा, बहुत आसान है, है ना। सी एच यहां पर जो रेडिकल है, रेडिकल जो हमारे पास मूलक बन रहे हैं उसके जगह एक आबंध आगे जुड़ जाएगा। यहां पर आपने सर पीएच लगा दिया, फिर अपने पास सी एच टू है, फिर ये एन लगा दिया, ये बन गया ना हमारा पॉलीस्टाइरीन। क्या बन गया, पॉलीस्टाइरीन, स्टाइरीन से पॉलीस्टाइरीन, ऐसे करके बना सकते हैं। और इनके जो इस्तेमाल है, इनके जो यूजेस हैं, उनको याद रखना, ठीक है। पॉलीस्टाइरीन देखो C H two C H P H हो गया, आसान है कि नहीं। अब ये नहीं कि आप उसके संरचनाओं के, इनकी संरचनाओं को याद कर रहे हैं, बस आपको ये इनकी संरचना अगर पता है तो आप जोड़ सकते हैं, बहुत साधारण है, है ना, इनको जोड़ सकते हैं। पॉलीविनाइल, पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी, तो बच्चों विनाइल क्लोराइड आप कैसे, सी डबल बॉन्ड सी और ये सी एल एच एच और एच, ये तो हो गया विनाइल क्लोराइड। अब मैंने क्या कहा, विनाइल क्लोराइड है, देखना विनाइल क्लोराइड है। अब क्या करोगे, इनके बनाओ बेटा मूलक, इनके बनाओ क्या, इनके बनाइए मूलक। देखो बेटा मूलक बन गया, यहां मूलक बन गया। अब देखो जो मूलक बनते हैं वो क्या होता है, आगे जुड़ते हैं, मतलब वो दिखेंगे नहीं, आप उसमें डैश लगा दो, ऐसे एक लाइन खींच दो, तो देखो बच्चों ये मूलक बनेगा ना। तो देखो अब मैं इस मूलक को यहां से हटा रहा हूं, और यहां पर देखना CH2 है तो ये ऐसे बन जाएंगे, उसके बाद ये Cl है और ये मूलक यहां पर ऐसे बन जाएंगे, ठीक है। तो देखो ये बना क्या, CH2 CH, देखो यहां पर है ना CH2 CH Cl और इनके N हो गया कि ना, आसान है कि नहीं? पॉलीमर इज नॉट टफ, है ना, पॉलीमर ज्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, थोड़ा सा लॉजिकल है, इसको थोड़ा सा समझ के एक दो बार प्रैक्टिस करो आ जाएगा। देखो पॉलीविनाइल क्लोराइड हो गया, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड, तो यूरिया हम ले लेंगे NH2CO NH2 और फॉर्मल्डिहाइड लेंगे, फिर उनमें जोड़ते जाएंगे CH2OH बनेगा ना यूरिया। देखो बच्चों यूरिया फॉर्मल्डिहाइड की अगर बात करो तो आपको पता है NH2CO NH2 और फॉर्मल्डिहाइड क्या होता है, HCO है ना, H, ये क्या बना फॉर्मल्डिहाइड। अब क्या करते थे, अगर हम अम्ल की उपस्थिति में करते थे तो ये क्या बन जाता था, अम्ल की उपस्थिति में ये क्या बन रहा था बच्चों, CH2OH बन रहा था, CH2OH बन रहा था। अब क्या होगा, यहां से ये ये क्या करेंगे, ये ऐसे पानी निकालेंगे और ये जुड़ते जाएंगे, तो ये हो गया ना NHCO NHCH2 बन रहा है, NHCO NH2। तो वैसे बहुत आसान है, ठीक है। वैसे हम बात करते हैं रेजिन, ठीक है, यूरिया फॉर्मल, ग्लिप्टल एथिलीन ग्लाइकोल, है ना, ग्लिप्टल की बात करें, ये देखो डेक्रोन की बात करें CH2, देखो वहां पर हमने एक डेक्रोन की बात करी थी, ठीक है, और एक ग्लिप्टॉल। ग्लिप्टॉल में क्या होगा, जहां पर हमने ये ली थी ना, देखना ध्यान से याद रखना इसको, इसके जगह में अपन लोगों ने क्या लिया था, इथाइलिन ग्लाइकोल लिया था, याद करो, OH OH, और यहां पर हम लोग क्या करते हैं, इनके पैरा स्थान पर, दोनों पैरा स्थान पर अपना क्या हो रहा था, मैं थोड़ी सी समझाने के लिए आपको बता रहा हूं, COH हो रहा था बच्चों, COH, यहां से भी क्या हो रहा था, COH हो रहा था। अब फिर क्या होता है, ये क्या होता है, ये जुड़ रहा था, इसको क्या कह रहे थे, डेक्रोन। अब यहां पर अगर ऑर्थो स्थान पर हो जाएगा दोनों एक दूसरे के ऑर्थो स्थान पर, तो उसको आप क्या कहेंगे, उसको आप कहेंगे ग्लिप्टल, है ना, एथिलीन ग्लाइकोल, और ये हमारे पास थैलिक एसिड, एथिलीन ग्लाइकोल और थैलिक एसिड आपने, है ना। इसका इसमें प्रोपेल और प्लाक्स में होता है, ये चीज आप देख लेना, इनका जो यूजेस है थोड़ा सा यूजेज याद रखना पड़ेगा, बाकी तो आप आसानी से ऐसे फाड़ दोगे, है ना। ग्लिप्टल हो गया, थैलिक अम्ल हो गया, एथिलीन ग्लाइकोल, तो देखो ग्लिप्टल क्या है, ग्लिप्टल क्या है, एथिलीन ग्लाइकोल, एथिलीन ग्लाइकोल, और यहां पर क्या, थैलिक अम्ल, थैलिक अम्ल, ठीक है। और यहां पर अगर हम डेक्रोन की बात कर रहे थे तो यहां पर इथाइलिन ग्लाइकोल और ये वाले पैरा स्थान पर कार्बोक्सिलिक अम्ल थे, ठीक है, ऐसे करके हम देख रहे थे। अच्छा आगे देखते हैं बैकेलाइट, तो फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड, तो ये बैकेलाइट है। कंघियां, वैद्युत स्विच, बर्तनों के हत्थे, कंप्यूटर डिस्क आदि इत्यादि बनाने में इसका इस्तेमाल होता है। तो देखो कितना मतलब अच्छे से हमने किया इसको। तो देखो बच्चों यहाँ पर साधारणतः आपके जो मेन उद्देश्य होना चाहिए वो क्या होना चाहिए कि आप प्रश्न कैसे इसको हल कर लेंगे, यह हमेशा ध्यान में रखना है कि प्रश्न हल होना चाहिए। तो आइए कुछ प्रश्न हम देखते हैं।
ठीक है, कुछ प्रश्न देखते हैं। तो देखो बच्चों, क्या हमने इसके बारे में पढ़ा क्या? क्या आपने इसके बारे में पढ़ा क्या? निम्नलिखित एकलक इका, एकलक इकाई के उपयोग से कौन सा बहुलक बन सकता है? तो बच्चों अपन लोगों ने क्या किया था, यहां से इसको हमने प्रश्न आपको करवाए थे, H और OH इसको तोड़ा, फिर उसके बाद क्या बन रहा था, कितने कार्बन है इसमें, कितने कार्बन है यहां पर, कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पांच छह, तो क्या बनेगा, नाइलॉन सिक्स, नाइलॉन सिक्स बनेगा। क्या बन जाएगा, नाइलॉन सिक्स। इसको ध्यान से याद रखना है ना, नाइलॉन सिक्स बनेंगे। वैसे बच्चों ये है, ये किस तरह निम्नलिखित चित्र में बहुलक के प्रकार को पहचानिए। तो क्या इस बहुलक का प्रकार क्या होगा, क्योंकि वहां पर अगर हम आकर्षण बल के अनुसार देखते हैं तो वहां पर एक तो सीधी रेखा वाली थी, ठीक है, दूसरा क्या था, बहुत ज्यादा जालक, इसको हम क्या कहते हैं, जालक बहुलक या बहुत ज्यादा है ना, जालक, जालक क्रम, ये कौन सा है, जालक क्रम बहुलक है। कौन सा है, जालक क्रम। जालक क्रम मतलब बहुत ज्यादा यहां पर और ज्यादा क्या हो रहा है, शाखित हो रही है, एक दूसरे से जुड़ते जा रहा है, ठीक है, जालक क्रम हो गया। अगली प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो कॉलम एक दो बहुलकों को कॉलम दो में मिलाइए। अब देखो बोला नाइलॉन छह, नाइलॉन छह कैसा है, नाइलॉन छह कैसा बहुलक है, है ना, तो इसको आपको क्या करना है, सुमेलित करना है। तो देखो बच्चों पीवीसी जो आपको पहले आता है, जब कभी भी आपको इस तरह से मिलान से संबंधित प्रश्न आते हैं तो आपको ये पता है ना, पॉलीविनाइल, पीवीसी का फुल फॉर्म होता है पॉलीविनिल क्लोराइड। तो देखो पीवीसी पॉलीविनिल क्लोराइड ये आ गया, ठीक है। एक्रिलिन, एक्रिलिन से पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल, है ना, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल इसमें आ गया। अच्छा प्राकृतिक रबर, चलो एलडीपी, और यहां पर क्या नाइलॉन सिक्स, तो नाइलॉन सिक्स क्या बताया था बच्चों, नाइलॉन सिक्स अभी हमने क्या, नाइलॉन सिक्स क्या बन, किससे बन रहा था, पॉली कैप्रोलैक्टम। नाइलॉन सिक्स किससे आ रहा था, कैप्रोलैक्टम। तीन चीजें हो गई। बाकी हमारे पास क्या बच रहा है, प्राकृतिक रबर। प्राकृतिक रबर किससे हम कर रहे थे, प्राकृतिक रबर कम घनत्व पॉलीथीन समकक्ष पॉली आइसोप्रीन, तो किससे बन रहा था, आइसोप्रीन। अब देखो एलडीपी तो हमने पढ़ा है ना, लो डेंसिटी पॉलीथीन, तो कम घनत्व वाले, तो अब यहां से ये आ गया, ठीक है, अंततः ये हो गया। तो इस तरह से आपके प्रश्न आ सकते हैं इनका मिलान करने के लिए, ठीक है बच्चों। अगली प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। अगर अगली प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगली प्रश्न हमारे पास क्या कह रहा है, देखो टेरिलिन है, नाइलॉन है, सेलुलोज है, और इसमें किस तरह के आबंध हैं। अभी देखा हमने, आबंध भी देखा, ठीक है, मैंने सबको आपको एक एक करके बताया कि कैसे आबंध वहां पर होते। तो अगर हम बात करते हैं, अगर हम बच्चों बात करते हैं यहां पर क्या है, टेरिलिन, तो टेरिलिन में कैसा आबंध है, टेरिलिन में एस्टर आबंध होता है। टेरिलिन में कौन सा आबंध होता है, एस्टर आबंध, ठीक है। अब देखो नाइलॉन, नाइलॉन में कैसा आबंध होता है, अभी थोड़ी देर पहले नाइलॉन में अमाइड आबंध, सर नाइलॉन में अमाइड आबंध होते हैं, ठीक है। देखो मैं आबंध, हालांकि अलग से मैंने आबंध के अनुसार नहीं किया, तो यहां पर दो तीन तरह के आबंध हमने पढ़े हैं ना। अच्छा सेलुलोज, सेलुलोज कैसा है, सेलुलोज कैसा है, सेलुलोज कैसा है, सेलुलोज में हमने पढ़ा है ना पिछली, जब हम बा-, जैव अणु पढ़ रहे थे तो सेलुलोज में कौन सा आबंध हो रहा था? ग्लाइकोसिडिक आबंध, याद करो सेलुलोज में ग्लाइकोसिडिक आबंध हो रहा था, तो सेलुलोज कहां जाएगा? ग्लाइकोसिडिक आबंध, ठीक है। अच्छा प्रोटीन, प्रोटीन के बारे में जल्दी से बता दो, तो प्रोटीन में कैसा आबंध होगा? प्रोटीन में कैसा आबंध होगा? प्रोटीन में भी सर अमाइड आबंध होगा। प्रोटीन में भी कैसा आबंध होगा? अमाइड आबंध होगा। अब बाकी बच गया आरएनए, तो आरएनए के बारे में भी हमने पढ़ा है, तो आरएनए के बारे में भी हमने पढ़ा है, तो कैसा आबंध होता है यहां पर? फॉस्फोडाइस्टर आबंध। कैसा आबंध होता है? फॉस्फोडाइस्टर आबंध होता है। तो इस तरह से आप इनको क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, क्योंकि देखो पिछले अध्याय में जो हमने पढ़ा है जैव अणु, है ना, पिछले से पिछले मतलब जैव अणु जो हमारे पास इससे पहले जो हमने पढ़ा था उसमें भी आबंध के प्रकार हमने देखे थे ना, उसमें एक तो हमने देखे थे ग्लाइकोसिडिक आबंध, जहां पर ऑक्सीजन दो कार्बोहाइड्रेट्स को जोड़ रहे थे, ठीक है। प्रोटीन में हमने देखा था अमाइड आबंध CONH, है ना, क्योंकि कार्बोक्सिलिक अम्ल और NH2 वो प्रोटीन कई अमीनो एसिड अमीनो अम्लों के मिलने से क्या बन रहा था, प्रोटीन बन रहा था, तो वहां पर कैसा एमाइड आबंध। तो यहां पर पांच है तो एक के दो आएंगे, ठीक है। नाइलॉन में भी अमाइड आबंध हमने देखा और जो हमारे पास प्रोटीन है उसमें भी अमाइड आबंध। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इसको देख सकते हैं। चलो अगले प्रश्न की बात करते हैं। इस प्रश्न के बारे में आप सोच के बताइए। Buna N systematic rubber is a copolymer, मतलब कहने का मतलब इसका अगर प्रश्न बोलेंगे तो बोला है, बोले बुना एन जो है, बुना एन जो है किससे बना है? ये इस प्रश्न का मतलब है जो बुना एन हमने आपको बताया तो उसके जो एकलक हैं वो क्या क्या है, तो याद रखो बच्चों बुना एस, बुना एन और एक हमारे पास क्या था, नियोप्रीन। रबर तीन तरह के, बुना एस, बुना एन और नियोप्रीन। तो नियोप्रीन की बात छोड़ते हैं। अब देखो बुना एन, तो बुना एन में एक्राइलोनाइट्राइल, एन से नाइट्राइल तो एक्राइलोनाइट्राइल, एस में स्टायरीन और बाकी दोनों क्या होता है वन थ्री ब्यूटाडाइन। क्या हो रहे थे, वन थ्री ब्यूटाडाइन, ठीक है, ऐसे करके देख रहे थे। तो यहां से अगर हम बात करते हैं तो कौन सा हो जाएगा, देखो बच्चों ये एक्राइलोनाइट्राइल है और ये वन थ्री ब्यूटाडाइन, मतलब हम आप याद करो मैंने इसके बारे में आपको करवाया ये है, और साथ में एक्राइलोनाइट्राइल मतलब C H two, C H और सी एन, ये एक्राइलोनाइट्राइल, ठीक है। अच्छा ये हो गया, मतलब दूसरा उत्तर हो जाएगा, दूसरी उत्तर हो जाएगी। चलिए अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। आप एक काम करना, इनको ये जो आपका आपका जो काम है, आपके लिए इसमें काम है, आप एक काम करना है ना, आप ऐसे बैठे हुए क्यों, आपके लिए भी एक काम है। आप क्या करेंगे, इनका इनका आप क्या करेंगे, इनको जोड़ के आप क्या करेंगे, पॉलीमर बनाएंगे, है ना, इनका पॉलीमर बनाएंगे। पॉलीमर मतलब क्या हुआ, आप इनके बहुलक बनाना, इनको जोड़ जोड़ के इनके बहुलक बनाने, ठीक है, इन सबके बहुलक बनाने की, हालांकि जो है या नहीं है, लेकिन मैंने तो सिखाया ना कैसे बनाना है, द्विबंध को तोड़ना है और उनका मूलक बनाना है और बहुलक बनाना है, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान देना। चलो अब हम बात करते हैं आगे की।
अगले प्रश्न की ओर आते हैं। तो देखो बच्चों, इस प्रश्न को भी हमने किया है, which of the following is fully fluorinated, मतलब इनमें से पूर्णतः फ्लोरीकृत बहुलक कौन सा है, पूर्णतः फ्लोरीनीकृत बहुलक कौन सा है? तो याद करो टेफ्लॉन, फ्लोन, एफ फ्लोन, तो टेफ्लॉन है ना, टेफ्लॉन, ठीक है, अच्छे से आपको ये पता होना चाहिए, मैंने बहुत बढ़िया से इसको करवाया। तो ये क्या है, टेफ्लॉन। स्ट्रक्चर ऑफ नायलॉन 6, अभी अभी बताया नायलॉन 6 की संरचना क्या होगी। देखो बच्चों कैप्रोलेक्टम से बना था नायलॉन 6, मतलब हमेशा ध्यान देना 6 कह रहा है, 6 कह रहा है मतलब यहां पर 5 आएगा, नायलॉन में एक कम आ रहा है, 6 मतलब 5, क्योंकि यहां पर देखो यहां 6 आ रहा है मतलब गया, ये भी 6 आ रहा है गया, क्योंकि यहां से अगर देखोगे तो 7, ये तो नायलॉन 7 हो जाएगा, ठीक है, ये गया, यहां पर 4 है तो ये भी गयो, तो बचा कौन, कौन बच्चों, तो बचा सर यही सी तो बचा है ना, सी तो हो जाएगा C O C H two L five N, तो देखो 5 1 6 और एन एच, तो ये हो जाएगा अपना नायलॉन 6 या नायलॉन 6, ठीक है, ये क्या हो गया नायलॉन 6, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कुछ प्रश्न आपके लिए अच्छे प्रश्न लाए हैं मैंने, ठीक है। Nylon threads are made up of, देखो नायलॉन किस किस चीज से बनाता है, नायलॉन किससे बना हुआ है, नायलॉन, नायलॉन पॉलिस्टर, पॉलीअमाइड से। अभी तो नायलॉन में कैसा बना था, अमाइड, नायलॉन में कैसा, पॉलीअमाइड, तो क्या हो जाएगा पॉलीअमाइड, ठीक है। अब यहां पर स्ट्रक्चर ऑफ नियोप्रीन इज, अब बताओ बताओ नियोप्रीन की बात करी थी, नियोप्रीन याद करो अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था नियोप्रीन। ये सारे jee mains में आए हुए सवाल है, ठीक है, जितने भी सवाल आपको दिख रहा है ये सारे jee mains के सवाल है, कितना आसान सवाल आते हैं। तो बच्चों देखो क्या कह रहा है, स्ट्रक्चर ऑफ नियोप्रीन, मतलब नियोप्रीन की संरचना कौन से है, है ना, इनमें से नियोप्रीन की संरचना कौन सी है, नियोप्रीन की संरचना कौन सी है। तो आप बोलो नियोप्रीन में क्या होता है, एक तो नियोप्रीन बुना एस बुना एन, तो बच्चों आपको याद होगा क्लोरीन आ रहा था ना, ये आ रहा था ना, ये आ रहा था क्या, ये द्विबंध, द्विबंध और ये सीएल है ना, क्लोरोप्रीन से क्या बन रहा था, नियोप्रीन। तो यहां पर देखो ये हो जाएगा क्या, डी, क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा आपका, ठीक है। चलो ये कौन सा है बच्चों, मेलामाइन है ना, याद है। ये क्या है, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल, ठीक है, पैन। और ये कौन सा आएगा, ये वाला कौन सा आएगा, ये आप बताओ ये कौन सा आएगा, ब्यूना एन है ना, ब्यूना एन, सबके बारे में पता होना चाहिए, मैंने एक एक करके आपको कराया, ठीक है। तो देखना, अच्छा अगली अभिक्रिया ये हमारे पास है, देखो ये थोड़ी सी अच्छी आप इस सवाल को कर सकते हैं। तो इसका मुख्य उत्पाद है ना, इसका मुख्य उत्पाद, ये जो मुख्य उत्पाद क्या है, मुख्य उत्पाद बताएं इनके, है ना, मुख्य उत्पाद, मुख्य उत्पाद, ठीक है। इस तरह के प्रश्न भी आपसे पूछे जाते हैं। तो देखो बच्चों सबसे पहले यहां पर ना दो, मतलब ऐसे प्रश्न जो आते हैं ना उसमें क्या होते हैं, एक दो अध्याय को मिला के आपको यहां पर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अगर आप देखेंगे यहां पर अल्कोहलिक केओएच क्या करता है, विलोपन अभिक्रिया के बारे में आपने पढ़ा है ना, विलोपन अभिक्रिया। तो यहां पर क्या होगा बच्चों, सबसे पहले द्विबंध बनेगा। तो पहली क्या बनेगी बच्चों, यहां से सबसे पहले विलोपन अभिक्रिया कराएंगे तो द्विबंध यहां पर द्विबंध बनेगा। मतलब मैं इसको अगर यहां बनाऊं तो देखना सर्वप्रथम आपके ये बनेंगे, क्या बनेंगे ये देखना, द्विबंध द्विबंध द्विबंध, और यहाँ पर Cl है और ये यहाँ से Cl है अपना, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर अल्कोहलिक पोटासियम हाइड्रोक्साइड इस्तेमाल करते हैं तो आपको पता है अल्कोहलिक पोटासियम हाइड्रोक्साइड से क्या हो रहा था, अल्कोहलिक पोटासियम हाइड्रोक्साइड से यहाँ पर क्या होता है, अल्कीन बनता है, ठीक है। यहाँ पर ये बना। अब बताओ, अब बताओ इनका क्या करना है, फ्री रेडिकल पॉलीमराइजेशन, मतलब मुक्त मूलक इसका बहुलकन करेंगे, मुक्त मूलक बहुलकन करेंगे। तो करके बताओ मेरे लाल, है ना, क्या है, करके बताओ इसको कैसे कर सकते हो। तो मैंने क्या बताया था, आप इनका क्या करेंगे, इनका मूलक बनाओ, मूलक तो बना सकते हो, देखो दगेबाजी नहीं, ठीक है, मूलक बनाओ पहले, मूलक बनाया सर, मूलक बना लिया, देखो यहां पर Cl लगा दिया, ठीक है, मूलक बना लिया। अब यहां से ये मूलक बनी, ये मूलक बनी, ठीक है, जहां मूलक बना है वही तो जुड़ते जाएगा, जहां मूलक बना है वही तो जुड़ते जाएगा। कहने का मतलब आप ऐसे लिख सकते हैं CH2, देखो CH बनेगा ना, CH2 क्यों बनेगा, CH बनेगा, यहां पर CH बनेगा क्योंकि यहां पर द्विबंध था तो एक हाइड्रोजन है, यहां पर भी एक हाइड्रोजन है। अब क्या होगा बच्चों, इसी को लिख रहे हैं, देखो ये CH और CH, देखना इनको लिखा हमने, और इस वाले या किसी एक सी मतलब हम क्या लगाएंगे, एक मेथिल समूह लगा दिया, मान लो हमने यहां पर CH3 लगा दिया, और मूलक जहां पर है वही तो आगे क्या करेगा, जुटता जाएगा, मूलक ही तो आगे जुटता जाएगा। तो यहां से अगर हम बात करते हैं, इस पर कौन सा समूह है, मिथाइल समूह लगा दिया, तो यहां पर हम क्या लगाएंगे, ये समूह लगाएंगे क्या, यहां पर पैरा स्थान पर अपने पास क्लोरीन है, कौन से स्थान पर है, पैरा स्थान पर क्लोरीन है, बाकी ये ऐसा बना। फिर देखो क्या ऐसा कहीं आपको दिख रहा है, एक दो, दो कार्बन और इस पर मिथिल समूह और इस पर पीएच समूह, मेथिल समूह और पीएच समूह। सर ये तो बहुत आसान था, है ना, आसान था, लेकिन आपको पता होना चाहिए, जब पता रहेगा तभी तो बना सकते हैं। तो ये चीज हो गया, तो कौन सा उत्तर हो गया आपका, देखो यहां पर OH लगा रखा है तो ये होगा नहीं, OH लगा रखा है, यहां पर Cl देखो कहां पर, यहां पर ये तो सही लगा, लेकिन यहां पर एक कार्बन एक्स्ट्रा लगा दिया, जबकि यहां पर है क्या, ये दोनों कार्बन तो क्या हो गए, ये दोनों कार्बन तो अपने इस्तेमाल हो गए ना बहुलीकरण में, ठीक है। तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा, डी अपना उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह से हमने देखा। देखो बच्चों एक दो और प्रश्न कर लेते हैं। तो देखो यहां पर क्या कह रहा है, polymers are given which represent Buna S, हमें बताना है इनमें से, इनमें से ये जो दे रखे हैं, इनमें से, इनमें से ब्यूना एस, ब्यूना एस कौन है, यही है, यही सवाल है बच्चों, ब्यूना एस कौन है। तो देखो बच्चों एस मतलब स्टायरीन, मतलब स्टायरीन, और क्या क्या आता है, एक आता है वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टायरीन। तो देखो वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टायरीन किसमें है, वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टायरीन कितना है, किसमें है? तो देखो बच्चों स्टायरीन, तो ये समूह, ये समूह स्टायरीन हो रहा है, ये स्टायरीन हो रहा है। और देखो एक दो तीन चार, तो यहां पर देखो क्या होता है, अभी हमने बताया था ना, जब हम वन थ्री ब्यूटाडाइन की बात करते हैं तो ऐसा है, देखना ध्यान से, इसको बार बार मैं इसीलिए बता रहा हूं ना ताकि आपके भेजे में मैं भेज सकूं, है ना, आपके भेजे में चला जाए। अब देखो ये क्या करोगे आप, इनके मूलक बनाते हो, अभी थोड़ी देर पहले बनाया था, ये मूलक बन गया, ये मूलक बना, ये मूलक और ये सारे मूलक बन गए, ठीक है। उसी तरह से हमारे पास S मतलब स्टायरीन, S बुना S तो स्टायरीन होगा। तो स्टायरीन कैसे होता है, ये फेनिल, ठीक है बच्चों, फेनिल, फेनिल में ये फेनिल और ये CH द्विबंध CH2 इसको बोलते हैं। इसको भी आप क्या करेंगे, इसका भी मूलक बना ले। तो अब देखो ये दोनों मूलक, बीच वाले मूलक आबंध बन जाएंगे और ये साइड वाले जो हैं वो क्या हो जाएंगे, जुट जाएंगे। तो देखो ये इसके साथ जुटेगा, ये इनके साथ जुट रहा है ऐसे, तो यहां पर क्या हो रहा है, बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। बी आपका क्या, ये तो ये क्या है, पान है, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल है ना। यहां से देखो ब्यूना एन है, ये क्या है बच्चों, ब्यूना एन है। देखो वन थ्री ब्यूटाडाइन और हमारे पास क्या है, वन थ्री ब्यूटाडाइन और एक्राइलोनाइट्राइल, इससे क्या बन गया, बुना एन, एन मतलब नाइट्राइल, याद रखना। उसके बाद ये क्या है, यहां से अगर देखोगे तो पीवीसी पॉलीविनिल, यहां से देखो क्लोराइड आइसोप्रीन हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। तो इस चीज को आपको हमेशा क्या करना है, याद रखना है। तो क्या उत्तर आ जाएगा, बी आ जाएगा। अब बोला Bakelite is obtained from the phenol by reacting with, बताओ बच्चों बेकेलाइट कैसे बना सकते हैं, बेकेलाइट कितना आसान सवाल है ना, ये बहुत बार पूछा गया है, ये 2013 का सवाल है। Bakelite is obtained from phenol by reacting, मतलब बेकेनाइल को बेकेटाइट अगर हमें बनाना है तो फिनॉल की अभिक्रिया किससे कराएंगे, तो बताओ बच्चों फॉर्मल्डिहाइड वाली बात हुई थी क्या अभी थोड़ी देर पहले, तो सर ये फॉर्मल्डिहाइड की बात हुई थी। चलो एक और प्रश्न है आपके पास, यह यह अंतिम प्रश्न है, इस प्रश्न को आप कीजिए। क्या कह रहा है, Buna N synthetic rubber is copolymer, Buna N किसका कोपोलीमर है बताओ, अभी शायद इस प्रश्न को हमने किया था। तो कोपोलीमर मतलब ये किससे किससे बना हुआ है, तो याद करो तीन चीजें जो हमने रबर के बारे में पढ़ा था। एक तो पढ़ा था आइसोप्रीन, याद करो है ना, आइसोप्रीन से क्या बन रहा यहां पर, है ना, नियोप्रीन की बात हम यहां पर नियोप्रीन एक बन रहा था, नियोप्रीन याद करो, नियोप्रीन, फिर उसके बाद ब्यूना एन और ब्यूना एस, ये दो चीजें। एन मतलब एक्राइलोनाइट्राइल, ब्यूटा मतलब यहां पर देखो ये, और और साथ में क्या बन रहा था, एन है ना, ब्यूना एन मतलब सी एच टू द्विबंध सी एच और सी एन, ये बन रहा था। ब्यूना एस में क्या हो रहा था, ये, और साथ में स्टायरीन, एस मतलब स्टायरीन, एस मतलब स्टायरीन, सी एच द्विबंध सी एच टू, ये बन रहा था, ठीक है। और ये क्या हो रहा था, क्लोरोप्रीन से बन रहा था, किससे बन रहा था, क्लोरोप्रीन। तो ये आपका हो गया। इस तरह से इस अध्याय में हमने देखा कि आबंध, जो इस पूरे अध्याय का अगर हम गूढ़ निकालें, गूढ़ मतलब एक सारांश के तौर पर अगर देखें तो सबसे पहले तो वर्गीकरण क्या, वर्गीकरण करने के बाद हमने देखा कि उनके वर्गीकरण का आधार क्या था, एक प्राकृतिक था, एक संश्लेषित था, एक अर्ध संश्लेषित था। फिर दूसरा उनके बहुलकन के आधार पर एक था संघनन बहुलकन और एक था योजक बहुलकन। योजक बहुलकन में भी हमने कुछ उदाहरण किए, उनके तरीके देखे कि कैसे कैसे हम योजक बहुलकन बना सकते हैं। संघनन बहुलकन में भी हम देखे, संघनन बहुलकन में क्या हो रहा था, कुछ चीजें वहां से निकल रही थी, कुछ चीजें क्या हो रही थी, निकल रही थी उत्पाद, जैसे जल हो गया, एच सी एल हो गया, अल्कोहल हो गया, ऐसी कुछ चीजें क्या हो रही थी, निकल रही थी, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा। फिर उनके बीच में आबंध की अगर हम बात करें, ठीक है बच्चों, आबंध, तो यहां पर अगर आबंध का क्रम देखें तो जो इसमें देखेंगे सबसे ज्यादा जो हमारे पास तीन तरह के जो आबंध हैं, एक तो हमारे पास हो सकते हैं कि थर्मोसेटिंग, मतलब जो वाष्प तापमान से है ना बहुत ज्यादा क्या होते हैं, नष्ट नहीं हो सकते, मतलब उसके आबंध को अगर देखें तो जितना ज्यादा उसमें आबंध होगा, जितना ज्यादा आबंध होगा उसके अनुसार हमने देखा, ठीक है। तो इस तरह से हम और आपको साथ में प्रश्न भी कुछ दिखाए जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे, और इन प्रश्नों से ये हमने कोशिश करी कि जितने भी चीजें हमने पढ़ाई है वो आपका एक बार क्या हो जाए, एक बार आप उसकी पुनरावृत्ति कर लेंगे, ठीक है बच्चों। तो ऐसे ही आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, फिर मिलेंगे अगले सेशन में, अगले कक्षा में, तब तक आप आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद। ये आपका धन्यवाद, ठीक है बच्चों। चलो।